हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल vidhikari में। दोस्तों, इस वीडियो में हम सिविल प्रक्रिया संहिता अर्थात cpc से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को हल करेंगे, जो कि PCSJ के लिए बेहद महत्वपूर्ण है। चाहे वो उत्तम इसमें जितने भी प्रश्न अभी तक पूछे गए हैं या पूछे जा सकते हैं उनको शामिल करते हुए हम इन प्रश्नों को हल करेंगे। दोस्तों, आप हमारे वीडियो को निरंतर पाने के लिए आप हमारे चैनल vidhikari को सब्सक्राइब करें। हमारे वीडियो जो हमारे अपलोडेड हैं, चाहे वो सीआरपीसी हो, आईपीसी हो या एविडेंस हो या संविधान के वीडियो हो, ये आपको इस चैनल पर मिल जाएंगे। आप इनको हल करके आप अपनी प्री की तैयारी को मजबूत कर सकते हैं। तो आइए हल करते हैं इन प्रश्नों को। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस केस में सुप्रीम कोर्ट ने यह निर्धारित किया कि समन की तामील होने की तारीख से 90 दिन के बाद भी लिखित कथन पेश किया जा सकता है? तो यह निर्णय सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा कैलाश बनाम ननकू के केस में सन 2005 में दिया गया था। cpc के आदेश 8 नियम 1 में यह प्रावधान किया गया है कि जब किसी प्रतिवादी के ऊपर समन की तामील हो जाती है तो तामील किए जाने की तारीख से 30 दिन के भीतर उसे अपनी प्रतिरक्षा के लिए लिखित कथन प्रस्तुत करना होगा। लेकिन न्यायालय यदि चाहे तो कारणों को लेखबद्ध करते हुए यह 90 दिन के भीतर लिखित कथन पेश करने की अनुमति दे सकता है। नेक्स्ट, प्रतिवादी पर दस्ती समन तामील करने के लिए वादी को दिया जा सकता है किस प्रावधान के अंतर्गत? तो इसके बारे में जो प्रावधान है वो cpc के आदेश 5 नियम 9 ए में दिया गया है। दस्ती तामील से तात्पर्य ये होता है कि न्यायालय किसी प्रतिवादी पर समन की तामील कराने के लिए समन को वादी को ही दे देता है और वादी ले जाकर प्रतिवादी पर तामील कराता है, तो इसी को दस्ती समन की तामील कहा जाता है। और नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता की निम्नलिखित कौन सी धारा अधिकारिता को परिभाषित करती है? तो cpc में अधिकारिता को परिभाषित नहीं किया गया है। धारा दो नौ के अंतर्गत निर्णय को परिभाषित किया गया है। धारा 9 में सिविल प्रकृति के वादों के बारे में बताया गया है और धारा 15 में उस न्यायालय के बारे में बताया गया है जिसमें वाद संस्थित किया जाएगा। तो इस प्रकार से अधिकारिता को cpc में कहीं परिभाषित नहीं किया गया है। नेक्स्ट, कथन ए, सिविल न्यायालय को सिविल प्रकृति के सभी वादों के विचारण की अधिकारिता होती है। तो ये कथन सही है और इसके बारे में प्रावधान धारा 9 में दिया गया है। कारण आर, सिविल वाद का संज्ञान अभिव्यक्त रूप से वर्जित होना चाहिए। तो सिविल वाद का जो संज्ञान है वो अभिव्यक्त या विवक्षित रूप से वर्जित होना चाहिए। तो इस प्रकार से कथन ए सही है, कारण आर गलत है, तो तीसरा विकल्प सही होगा। नेक्स्ट, सूत्र इनवाइटो बेनिफिशियम नॉन डाटूर अर्थात विधि किसी व्यक्ति को कोई अधिकार या फायदा उसकी इच्छा के विरुद्ध प्रदान नहीं करती है। तो यह प्रावधान सिविल प्रक्रिया संहिता के किस प्रावधान से संबंधित है?
तो यह जो है cpc के आदेश 23 नियम 1 से संबंधित है। आदेश 23 नियम 1 में यह प्रावधान किया गया है कि वाद से संबंधित जो वादी है वह सभी प्रतिवादियों के विरुद्ध अपने किसी दावे का परित्याग कर सकता है या दावे के किसी भाग का परित्याग कर सकता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो पहला है वाद का उपस्थापन, इसके बारे में धारा 26 में आदेश 4 नियम 1 में प्रावधान किया गया है। वाद का उपस्थापन अर्थात वाद का संस्थित किया जाना है, तो पहला सुमेलित है। दूसरा है अंतराभिवाची वाद, इसके बारे में प्रावधान धारा 88 में आदेश 35 नियम 1 में दिया गया है, तो ये भी सुमेलित है। और तीसरा है मैत्रीपूर्ण वाद, तो मैत्रीपूर्ण वाद के बारे में प्रावधान धारा 90 में नहीं दिया गया है। धारा 90 में यह प्रावधान किया गया है कि न्यायालय की राय के लिए किसी मामले का कथन कब किया जाएगा, और आदेश 35 में अंतराभिवाची वाद से संबंधित प्रावधान किया गया है। और सामयिक मुजरा, इसके बारे में जो प्रावधान है आदेश 20 नियम 19 में किया गया है, तो ये भी सुमेलित है। तो इस प्रकार से तीसरा विकल्प सुमेलित नहीं है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? पहला, डिक्री पद के अंतर्गत अंतिम आदेश शामिल है, तो यह सही है। और डिक्री की जो परिभाषा है धारा 2 के उपधारा 2 में दी गई है। और दूसरा है गार्निशी वह व्यक्ति है जो डिक्रीदार को ऋण का भुगतान करने या उसे किसी चल संपत्ति का परिदान करने के दायित्व के अधीन होता है, तो यह गलत है क्योंकि ये जो परिभाषा है यह गार्निशी की नहीं है बल्कि निर्णीत ऋणी व्यक्ति की है। और गार्निशी ऐसा व्यक्ति है जो कि निर्णीत ऋणी का भी ऋणी है, उसको गार्निशी कहा जाता है। तो इस प्रकार से केवल एक सही है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता की कौन सी धारा स्पष्ट रूप से उत्प्रेषण रिट जारी करने की शक्ति की प्रकृति की है, अर्थात यह जो धारा है वो उत्प्रेषण रिट की प्रकृति की है उसके समान है, तो ऐसी जो धारा है वो धारा 115 है। और धारा 115 के अंतर्गत पुनरीक्षण के बारे में प्रावधान किया गया है और इसका यह उद्देश्य है कि न्यायालय द्वारा कोई अधिकारिता संबंधी कोई त्रुटि की गई है तो उसका निवारण किया जाए, तो इसलिए यह धारा शामिल की गई है और यह उत्प्रेषण के समान दिखाई देती है। नेक्स्ट, अभिवचन का एक आधारभूत सिद्धांत है कि अभिवचन में तात्विक तथ्यों और मात्र तात्विक तथ्यों का ही समावेश होना चाहिए। तो निम्नलिखित में से किस केस में तात्विक तथ्य को परिभाषित किया गया है? तो यह परिभाषा उद्धव सिंह बनाम माधवराव सिंधिया के केस में 1977 में दी गई थी सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित है? तो पहला है निर्णय और डिक्री, इसके बारे में प्रावधान धारा 34 में नहीं दिया गया है बल्कि धारा 33 में दिया गया है। खर्चों के बारे में प्रावधान धारा 35 में दिया गया है और वाद का संस्थित किया जाना इसके बारे में प्रावधान धारा 26 में दिया गया है और विधिक प्रतिनिधि के बारे में प्रावधान धारा 50 में दिया गया है। तो इस प्रकार से 2, 3 और 4 सुमेलित हैं, अर्थात पहला विकल्प सही है। नेक्स्ट, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। अधिकारिता के बारे में आक्षेप, इससे संबंधित जो केस है वह है किरण सिंह बनाम चमन पासवान का, अर्थात ए का दूसरा सही है। दूसरा है पक्षकारों का जोड़ा जाना, इससे संबंधित जो केस है रजिया बेगम बनाम साहबजादी अनवर बेगम, अर्थात बी का पहला सुमेलित है। और तीसरा है आणविक प्रांग न्याय, इससे संबंधित केस है वर्कमैन बनाम board of trustees Cochin port trust, अर्थात सी का चौथा सही है। और अस्थायी व्यादेश से संबंधित केस है अमेरिकन साइनामाइड कंपनी बनाम इथिकान लिमिटेड, अर्थात डी का तीसरा विकल्प सही है। नेक्स्ट, सांविधिक लिखत की संवैधानिकता को चुनौती देने से संबंधित प्रावधान है, तो यह प्रावधान आदेश 27 ए नियम एक ए के अंतर्गत किया गया है। तो आदेश 27 ए में यह प्रावधान किया गया है कि ऐसे वाद जिनमें संविधान के निर्वचन या किसी कानून की विधिमान्यता का कोई सारभूत प्रश्न अंतर्ग्रस्त है तो उसका निर्धारण कैसे किया जाएगा, तो इसके बारे में जो प्रावधान है वो आदेश 27 ए में दिया गया है। तो इस प्रकार से पहला विकल्प सही है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन लोक अधिकारी नहीं है? तो लोक अधिकारी की अर्थात लोक सेवक की जो परिभाषा दी गई है वो cpc की धारा दो के उपधारा सत्रह के अंतर्गत दी गई है और इसके अनुसार लोक सेवक के अंतर्गत प्रत्येक न्यायाधीश आता है, अखिल भारतीय सेवा का हर सदस्य आता है और ऐसा प्रत्येक व्यक्ति आता है जो कि सरकार से वेतन प्राप्त करता है, लेकिन इसमें मिलिट्री का राजपत्रित अधिकारी जो कि अब सरकारी सेवा में नहीं है, यह लोक सेवक नहीं है। नेक्स्ट, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। तो पहला है कैविएट, तो कैविएट के बारे में जो प्रावधान है वो धारा 148 ए में दिया गया है। प्रत्यास्थापन के बारे में जो प्रावधान है वो धारा 144 के अंतर्गत दिया गया है और न्यायालय की अंतर्निहित शक्तियों के बारे में प्रावधान धारा एक सौ इक्यावन में दिया गया है और दीवानी प्रकृति के वाद के बारे में प्रावधान धारा नौ के अंतर्गत किया गया है। तो इस प्रकार से दो एक तीन चार अर्थात पहला विकल्प सही है। नेक्स्ट, निम्न मामलों में दीवानी न्यायालय कमीशन जारी नहीं कर सकता है। तो कमीशन जारी करने से संबंधित जो प्रावधान है वो cpc की धारा पचहत्तर के अंतर्गत दिया गया है और आदेश 26 में इसके बारे में प्रावधान किया गया है। तो जो कमीशन जारी किया जाता है वह किसी व्यक्ति की परीक्षा के लिए किया जाता है, किसी लेखाओं के परीक्षण के लिए किया जाता है, विभाजन का कोई केस है तो उसका विभाजन का जो निष्पादन होगा उसके लिए किया जाएगा, लेकिन डिक्री के निष्पादन के लिए ये कमीशन जारी नहीं किया जा सकता है, बल्कि डिक्री का जो निष्पादन है वो न्यायालय के द्वारा कराया जाता है। नेक्स्ट, cpc की कौन सी धारा धन की डिक्री के निष्पादन में स्त्रियों की गिरफ्तारी या निरोध का निषेध करती है? तो इसके बारे में जो प्रावधान है वो धारा छप्पन के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस केस में यह निर्धारित किया गया है कि अंतर्निहित शक्ति न्यायालय को प्रदान नहीं की गई है, बल्कि यह शक्ति न्यायालय में अंतर्निहित होती है? तो ऐसा निर्णय सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा मनोहर लाल बनाम सेठ हीरा लाल के केस में दिया गया था। न्यायालय अपनी इस अंतर्निहित शक्ति के द्वारा पक्षकारों के बीच न्याय करे, इसी उद्देश्य से यह शक्ति न्यायालय को प्रदान की गई है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत निम्न किस आधार पर निर्णीत ऋणी के विरुद्ध गिरफ्तारी का वारंट न्यायालय द्वारा रद्द किया जा सकता है? तो यदि कोई गिरफ्तारी का वारंट जारी किया गया है तो ऐसा वारंट जो है वह अभियुक्त की गंभीर बीमारी के आधार पर रद्द किया जा सकता है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता का आदेश सात नियम एक किससे संबंधित है? तो आदेश सात नियम एक के अंतर्गत वाद पत्र में अंतर्विष्ट की जाने वाली प्रविष्टियों से संबंधित प्रावधान किया गया है। इसके अनुसार वाद पत्र में निम्नलिखित बातें शामिल की जाती हैं, अर्थात उस न्यायालय का नाम लिखा जाएगा जिसमें वाद दायर किया जाता है, वादी का नाम, निवास पता, ये सब रहेगा, प्रतिवादी का नाम, निवास, इसके बारे में जो विशिष्टियाँ हैं वो दर्ज की जाएंगी, और वादी अवयस्क है या विकृत चित्त है, इस टाइप की अगर कोई बातें हैं तो उसको उसमें शामिल किया जाएगा। नेक्स्ट, जहां न्यायालय की अधिकारिता की स्थानीय सीमाएं अनिश्चित हैं वहां वाद संस्थित करने का स्थान सिविल प्रक्रिया संहिता के किस प्रावधान के अनुसार निर्धारित किया जाएगा? तो जबकि वह स्थान या न्यायालय की अधिकारिता ही निश्चित नहीं है तो वह जो अधिकारिता है वो धारा अठारह के अनुसार निश्चित की जाएगी। नेक्स्ट, हर वाद उस निम्नतम श्रेणी के न्यायालय में संस्थित किया जाएगा जो उसका विचारण करने के लिए सक्षम है। तो यह प्रावधान किससे संबंधित है? तो यह प्रावधान उसकी क्षेत्रीय अधिकारिता से और धन संबंधी अधिकारिता से दोनों से संबंधित है। धारा पंद्रह के अंतर्गत यह प्रावधान किया गया है कि कोई भी वाद उस निम्नतम श्रेणी के न्यायालय में संस्थित किया जाएगा जो कि उसका विचारण करने के लिए सक्षम हो। तो सक्षमता जो है वो धन संबंधित भी हो सकती है और क्षेत्रीयता अर्थात क्षेत्राधिकार से संबंधित भी हो सकती है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत न्यायालय पक्षकारों को वैकल्पिक विवाद समाधान के किसी तरीके के लिए विकल्प देने के लिए निर्देश दे सकता है। तो इसके बारे में जो प्रावधान है वो cpc के आदेश दस नियम वन ए के अंतर्गत दिया गया है। इसके अनुसार वैकल्पिक विवाद समाधान के किसी एक तरीके के लिए विकल्प देने के लिए न्यायालय निर्देश दे सकता है और वो जो विकल्प होगा वह धारा नवासी के अंतर्गत दिए गए विकल्पों में से किसी एक प्रकार से किसी विवाद का समाधान किया जा सकता है। और धारा नवासी के अंतर्गत यह बताया गया है कि न्यायालय के बाहर वादों का निपटारा कैसे किया जाएगा। तो धारा नवासी में यह बताया गया कि न्यायालय के बाहर विवादों का जो समाधान है वो मध्यस्थम के द्वारा, सुलह के द्वारा, लोक अदालत के माध्यम से या बीच बचाव के माध्यम से, तो इस चार प्रकार में से किसी एक प्रकार से न्यायालय के बाहर ही वाद का निपटारा किया जा सकता है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के आदेश अड़तीस नियम पाँच के अंतर्गत निर्णय से पूर्व कुर्की की जा सकती है। तो आदेश अड़तीस नियम पाँच से लेके तेरह के अंतर्गत निर्णय से पूर्व कुर्की के बारे में प्रावधान किया गया है और नियम एक से लेकर नियम चार के अंतर्गत निर्णय से पूर्व गिरफ्तारी के बारे में प्रावधान किया गया है। तो नियम पाँच के तहत चल या अचल दोनों प्रकार की संपत्तियों की कुर्की की जा सकती है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत निम्नलिखित संपत्तियों में से किसको डिक्री के निष्पादन में कुर्क नहीं किया जा सकता है? तो cpc के धारा साठ के अंतर्गत ऐसी संपत्तियों के बारे में बताया गया है कि जिनको कुर्क किया जा सकता है और जिनका कुर्की नहीं हो सकती है। तो इसके अनुसार किसी भूमि की, चेक की, बैंक नोट की, इन सब की कुर्की हो सकती है, लेकिन लेखा बही की कुर्की नहीं की जा सकती है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता की धारा 26 के अंतर्गत प्रत्येक वाद पत्र में तथ्यों को सिद्ध होना चाहिए। तो किसी भी वाद पत्र को शपथ पत्र के द्वारा साबित किया जाना चाहिए। इसके बारे में जो प्रावधान है वो धारा 26 के अंतर्गत किया गया है और ये शपथ पत्र के द्वारा किसी तथ्यों को साबित करने के बारे में जो प्रावधान है वो सन 2002 के द्वारा cpc में जोड़ा गया था। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के किस आदेश एवं नियम के अंतर्गत अचल संपत्ति के प्रत्युद्धरण के लिए डिक्री संबंधी प्रावधान दिया गया है? इसके बारे में जो प्रावधान है वो cpc के आदेश 20 नियम 9 के अंतर्गत किया गया है। नेक्स्ट, पूर्व न्याय का सिद्धांत यह एक आज्ञापक सिद्धांत है और इसके बारे में प्रावधान cpc की धारा 11 के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट, का एक घोषणात्मक वाद संस्थित करता है कि वह स का उत्तराधिकारी होने के नाते एक निश्चित भूमि का अधिकारी है। वाद खारिज कर दिया जाता है। पश्चातवर्ती वाद में यह दावा प्रतिकूल कब्जे के आधार पर किया गया, तो ऐसा जो पश्चातवर्ती वाद है वह प्रलक्षित प्रांगन्याय अर्थात आन्वयिक प्रांगन्याय के द्वारा वर्जित होगा। और आन्वयिक प्रांगन्याय के बारे में जो प्रावधान है वो धारा 11 के स्पष्टीकरण चार के अंतर्गत दिया गया है। धारा 11 के स्पष्टीकरण चार के अनुसार जब किसी भी विषय के बारे में जो ऐसे पूर्ववर्ती वाद में प्रतिरक्षा या आक्रमण का आधार बनाया जा सकता था और बनाया जाना चाहिए था, लेकिन उसे नहीं बनाया गया, तो यह समझा जाएगा कि वह ऐसे वाद में प्रत्यक्षतः और सारतः विवाद रहा है। तो इस प्रकार से इस केस में प्रलक्षित प्रांग न्याय का सिद्धांत लागू होगा। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत औपचारिक रूप से समन की तामील के पश्चात कितने समय में लिखित कथन पेश किया जाना चाहिए? तो cpc के आदेश पाँच नियम एक के अनुसार किसी भी समय की तामील हो जाने के तीस दिन के अंदर लिखित कथन पेश किया जाना चाहिए, लेकिन यदि न्यायालय चाहे तो इस तिथि को कारणों को लेखबद्ध करते हुए नब्बे दिन तक के लिए बढ़ा सकता है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के किस प्रावधान में व्यादेश की अवज्ञा या भंग के परिणाम का वर्णन दिया गया है? तो किसी व्यादेश की अवज्ञा या भंग का परिणाम, इसके बारे में प्रावधान आदेश उनतालीस नियम दो ए में दिया गया है। इसका परिणाम यह होगा कि संबंधित व्यक्ति को तीन मास से अनधिक समय तक के लिए सिविल कारागार में डाला जा सकता है या उसकी संपत्ति की कुर्की की जा सकती है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत डिक्री को किस धारा में परिभाषित किया गया है? तो cpc में धारा दो की उपधारा दो में डिक्री को परिभाषित किया गया है। नेक्स्ट, cpc के आदेश पाँच नियम नौ तीन के अनुसार प्रतिवादी पर समन तामील का खर्च निम्न में से किसको वहन करना होगा? तो प्रतिवादी पर जो समन की तामील होगी उसका खर्च वादी को वहन करना होता है और इसके बारे में प्रावधान आदेश पाँच नियम नौ के खंड तीन के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के निम्न किन प्रावधानों के अंतर्गत किसी एक पक्षीय डिक्री को निरस्त किया जा सकता है? तो एक पक्षीय कोई डिक्री पारित की गई है तो उसको निरस्त करने के बारे में प्रावधान है वो आदेश नौ नियम तेरह के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के अधीन निम्न आदेशों में से कौन सा आदेश कमीशन जारी करने से संबंधित है? तो कमीशन जारी करने से संबंधित आदेश 26 है और इसके बारे में जो प्रावधान है वो धारा 75 के अंतर्गत भी दिया गया है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता की निम्न धाराओं में से किसमें विधिक प्रतिनिधि को समझाया गया है? तो विधिक प्रतिनिधि को धारा दो के उपधारा ग्यारह में परिभाषित किया गया है। इसके अनुसार विधिक प्रतिनिधि से ऐसा व्यक्ति अभिप्रेत है जो कि मृत व्यक्ति की संपदा का प्रतिनिधित्व करता है या जो उसकी मौत के बाद उसकी संपदा में दखलंदाजी करता है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता की धारा तीन के अनुसार लघुवाद न्यायालय निम्न में से किसके अधीन होते हैं? तो धारा तीन के अनुसार जो लघुवाद न्यायालय है वह जिला न्यायालय और उच्च न्यायालय दोनों के अधीन होते हैं। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता की धारा दस उस हालत में लागू नहीं होती है जबकि पूर्ववर्ती वाद किसी विदेशी न्यायालय में लंबित हो। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत प्रत्येक वाद न्यायालय को या उसके द्वारा इस निमित्त नियुक्त किसी अधिकारी को दो प्रतियों में वाद पत्र देकर संस्थित किया जाएगा। तो यह प्रावधान आदेश चार नियम एक के अंतर्गत उपबंधित है। नेक्स्ट, cpc के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन डिक्री नहीं है? तो पहला है न्यायालय फीस के असंदाय के कारण वाद पत्र का अस्वीकार कर दिया जाना, तो यह एक डिक्री नहीं है। और दूसरा है व्यतिक्रम के लिए खारिज करने का आदेश, तो यह भी डिक्री नहीं है। तो इस प्रकार से उपयुक्त दोनों में से कोई भी डिक्री नहीं है। नेक्स्ट, दूसरे पक्ष के साक्षी के प्रतिपरीक्षण के लिए दस्तावेज प्रस्तुत किए जा सकते हैं, तो ऐसे जो दस्तावेज हैं वो अभिवचनों के साथ ही प्रस्तुत किए जा सकते हैं। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत निम्न प्रावधानों में से किसमें वाद पत्र को वाद हेतुक न होने के कारण नामंजूर कर दिया जा सकता है?
तो आदेश सात नियम ग्यारह ए के अंतर्गत जबकि किसी वाद पत्र में वाद हेतु स्पष्ट नहीं है तो उसके कारण वाद पत्र को नामंजूर कर दिया जा सकता है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के निम्न प्रावधानों में से किसमें निर्णय के पूर्व कुर्की का उपबंध किया गया है? तो निर्णय से पूर्व कुर्की के बारे में प्रावधान आदेश अड़तीस नियम पाँच से लेकर तेरह में दिया गया है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत निम्न किस आधार पर निर्णीत ऋणी के विरुद्ध गिरफ्तारी का वारंट न्यायालय द्वारा रद्द किया जा सकता है? cpc की धारा उनसठ के अनुसार जब किसी निर्णीत ऋणी के विरुद्ध गिरफ्तारी का वारंट जारी किया गया है तो तो ऐसी स्थिति में न्यायालय उसकी गंभीर बीमारी के आधार पर ऐसे वारंट को रद्द कर सकता है। नेक्स्ट, भारत सरकार या राज्य सरकार के विरुद्ध पारित की गई डिक्री कितने समय तक निष्पादित नहीं की जाएगी? तो इसके बारे में जो प्रावधान है वो cpc के धारा बयासी के अंतर्गत दिया गया है और ऐसी जो डिक्री है वह तीन महीने तक निष्पादित नहीं की जाएगी। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत वाद पत्र की प्रतिलिपि को आदेश पाँच नियम दो के तहत प्रत्येक समन के साथ जोड़ा जाना आवश्यक होता है। आदेश पाँच नियम दो के अनुसार हर समन के साथ वाद पत्र की एक प्रति भेजी जाएगी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा वाद सिविल प्रकृति का वाद नहीं है? तो सिविल प्रकृति के वाद कौन सा है, इसके बारे में प्रावधान धारा नौ के अंतर्गत किया गया है। धारा नौ के अनुसार न्यायालय उन वादों के सिवाय जिनका संज्ञान अभिव्यक्त या विवक्षित रूप से वर्जित है, सिविल प्रकृति के सभी वादों के विचारण की अधिकारिता रखता है। तो इस प्रकार से सिविल प्रकृति का वाद कौन सा है कौन सा नहीं है, इसकी स्पष्ट व्याख्या धारा नौ के अंतर्गत नहीं दी गई है। लेकिन स्वैच्छिक भुगतान अथवा चढ़ावे की प्राप्ति के लिए कोई वाद जब दायर किया जाता है तो इसे सिविल प्रकृति का वाद नहीं माना जा सकता है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत अभिवचनों को संशोधित किया जा सकता है। तो अभिवचनों के संशोधन के बारे में जो प्रावधान है वो आदेश छः नियम सत्रह के अंतर्गत दिया गया है। अभिवचनों का संशोधन जो है वो प्रथम अपील न्यायालय के समक्ष, विचारण न्यायालय के समक्ष या द्वितीय अपील न्यायालय के समक्ष, अर्थात इन सभी के समक्ष किया जा सकता है। तो इस प्रकार से एक, दो और तीन ये सभी सही हैं। नेक्स्ट, निबंधनों के भंग की दशा में जिस पर कि अस्थायी व्यादेश दिया गया था, cpc के अंतर्गत न्यायालय आदेश दे सकता है। जबकि किसी शर्त पर अस्थायी व्यादेश दिया गया है और उस व्यादेश को भंग किया जाता है तो ऐसी स्थिति में उसके परिणाम स्वरूप न्यायालय आदेश अड़तीस और नियम दो ए के अनुसार ऐसे भंग करने वाले व्यक्ति की गिरफ्तारी की जा सकती है और उसको सिविल कारागार में तीन माह तक के लिए बंद किया जा सकता है या उसकी संपत्ति की कुर्की की जा सकती है। तो इस प्रकार से दूसरा विकल्प सही है।
नेक्स्ट, भरण पोषण के डिक्री के निष्पादन हेतु किसी व्यक्ति का वेतन किस सीमा तक कुर्क किया जा सकता है? तो धारा 60 के अनुसार जबकि किसी भरण पोषण की डिक्री के निष्पादन में किसी के वेतन की कुर्की होती है तो ऐसी स्थिति में किस उसके वेतन का एक तिहाई छोड़कर बाकी का दो तिहाई वेतन कुर्क किया जा सकता है। अर्थात इस प्रकार से उसके वेतन का एक तिहाई कुर्क नहीं किया जाएगा और एक तिहाई छोड़ के बचा हुआ अर्थात दो तिहाई वेतन कुर्क कर लिया जाता है। तो दोस्तों नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता की कौन सी धारा प्रत्यास्थापन का सिद्धांत सम्मिलित करती है? तो प्रत्यास्थापन के बारे में जो प्रावधान है वो धारा 144 के अंतर्गत दिया गया है। इसके अनुसार जबकि किसी व्यक्ति के द्वारा ऐसा आवेदन दिया जाता है जो कि ऐसा व्यक्ति है जिसे किसी अपील में, निर्णय में या कार्यवाही में कोई फ़ायदा होता है और ऐसा व्यक्ति यह चाहता है कि उसको ऐसे कोई लाभ नहीं चाहिए और उसको उसी पुरानी स्थिति में रख दिया जाए, तो ऐसी स्थिति में वह जो व्यक्ति है, फ़ायदा प्राप्त करने वाला व्यक्ति, वह प्रत्यास्थापन के लिए न्यायालय के समक्ष वाद कर सकेगा, आवेदन कर सकेगा कि उसके जो स्थिति है उसको पूर्ववत रखी जाए, उसमें कोई फेरफार या उसमें कोई परिवर्तन न किया जाए। तो इसी आवेदन को ही प्रत्यास्थापन का सिद्धांत या प्रत्यास्थापन के लिए आवेदन कहा जाता है। नेक्स्ट, न्यायालय वाद पत्र को उस न्यायालय में प्रस्तुत किए जाने के लिए लौटा सकता है जहां कि उसे संस्थित किया जाना चाहिए था। तो यह जो है वाद पत्र जो है वाद के किसी भी प्रक्रम पर लौटाया जा सकता है और इसके बारे में जो प्रावधान है आदेश सात और नियम दस के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के आदेश सोलह क के अंतर्गत परिभाषित कारागार में क्या शामिल है? तो कारागार की जो परिभाषा है आदेश सोलह ए के अंतर्गत परिभाषित किया गया है। इसके अनुसार कारागार के अंतर्गत कोई ऐसा स्थान आता है जिसे राज्य सरकार ने साधारण या विशेष आदेश से अतिरिक्त जेल घोषित किया है, या कोई सुधार गृह, पोस्टल संस्था या इसी प्रकार की कोई अन्य संस्था जो है यह कारागार के अंतर्गत आती है। तो इस प्रकार से एक और दो दोनों जो है कारागार की परिभाषा में शामिल हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट यदि किसी विवाद में कपट, मिथ्या व्यपदेशन अथवा भूल के द्वारा किसी पक्षकार की सहमति प्राप्त करके पक्षकारों के मध्य समझौता हुआ तथा पक्षकारों की सहमति से डिक्री पारित कर दी गई, तो ऐसी डिक्री को निरस्त कराने के लिए नीचे दिए गए विकल्पों में से किस विकल्प को पीड़ित पक्षकार के द्वारा चुना जा सकता है? तो ऐसी स्थिति में जो पीड़ित पक्षकार है उस जो डिक्री से अपील कर सकता है। अब यहाँ धारा छियानवे की उपधारा तीन के अंतर्गत यह प्रावधान किया गया है कि पक्षकार जो है आपसी सहमति से जब कोई समझौता कर लेते हैं और उस सहमति के अनुरूप डिक्री पारित कर देती है, अर्थात पक्षकारों की सहमति से कोई डिक्री पारित कर दी जाती है, तो ऐसी जो सहमति से पारित डिक्री की कोई अपील नहीं होगी। लेकिन जबकि ऐसी जो सहमति है वह कपट द्वारा, मिथ्या व्यपदेशन द्वारा या भूल के द्वारा पारित की जाती है तो ऐसी स्थिति में उसकी अपील की जा सकती है। और एक निर्णय इस पे आया था, बनवारी लाल बनाम चंदो देवी, बनवारी लाल बनाम चंदो देवी का केस आया था। इसमें यह कहा गया कि जिस जबकि ऐसे कपट, मिथ्या व्यपदेशन अथवा भूल के द्वारा कोई सहमति प्राप्त की जाती है और उस सहमति के अनुसरण में डिक्री पारित कर दी जाती है तो जो पक्षकार है उस डिक्री के विरुद्ध अपील कर सकता है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत किसी स्त्री को सिविल कारागार में निरुद्ध व गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। तो कब नहीं गिरफ्तार किया जा सकता है? जब जबकि ऐसी डिक्री धन के संदाय से संबंधित हो। और इसके बारे में जो प्रावधान है cpc की धारा छप्पन के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। तो पहला है अंतराभिवाचीवाद, तो इसके बारे में जो प्रावधान है वो धारा अट्ठासी के अंतर्गत दिया गया है। अनुरोध पत्र, तो इसके बारे में प्रावधान धारा सतहत्तर में दिया गया है। आज्ञा पत्र के बारे में प्रावधान धारा छियालीस में दिया गया है। और प्रकटीकरण हेतु आदेश की शक्ति के बारे में प्रावधान धारा तीस के अंतर्गत दिया गया है। तो इस प्रकार से दो चार एक तीन अर्थात दूसरा विकल्प सही सुमेलित है। नेक्स्ट, ऐसे दस्तावेज जिन पर वादी अपने दावे के समर्थन में विश्वास करता है तो उसके द्वारा न्यायालय में दाखिल किए जाएंगे। तो ऐसे जो दस्तावेज हैं वो कब दाखिल किए जाएंगे, तो इसके बारे में जो प्रावधान है वो आदेश सात के नियम चौदह के अंतर्गत दिया गया है कि जो ऐसा दस्तावेज है वह वाद पत्र के साथ ही। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत निम्नलिखित में से किसे न्यायालय में व्यक्तिगत उपस्थिति से, से छूट पाने का हक नहीं है? तो व्यक्तिगत उपस्थिति से छूट पाने का हक धारा 133 के तहत संघ के मंत्रियों को है, राज्य के मंत्रियों को है, भारत के उपराष्ट्रपति को है, लेकिन लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष को जो है न्यायालय में उपस्थित होने से कोई छूट नहीं प्राप्त है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता की धारा एक सौ इक्यावन में प्रदत्त अंतर्निहित शक्तियों का प्रयोग किसके द्वारा किया जा सकता है? तो धारा एक सौ इक्यावन के अंतर्गत न्यायालय की अंतर्निहित शक्तियों के बारे में प्रावधान किया गया है और ऐसी शक्तियों का जो प्रयोग है वह न्याय हित में किसी भी न्यायालय के द्वारा किया जा सकता है, अर्थात वह उच्चतम न्यायालय, उच्च न्यायालय, जिला न्यायालय या दीवानी न्यायालय कोई भी उसका प्रयोग कर सकता है। नेक्स्ट नेक्स्ट ए और बी एक हज़ार रुपये के लिए सी के विरुद्ध वाद लाते हैं और सी का एक ऋण ए पर बकाया है, अर्थात ए के द्वारा सी को एक ऋण दिया जाना है। तो यहाँ पर सी क्या कर सकता है उस ऋण के बारे में, तो सी जो है उसका मुजरा नहीं कर सकता है।
क्योंकि जो मुजराई का दावा है केवल एक व्यक्ति के विरुद्ध ही किया जा सकता है और उसके ऊपर ए और बी दोनों के द्वारा वाद लाया जाता है एक हज़ार रुपये के लिए, क्योंकि ए और बी की यह संयुक्त संपत्ति है एक हज़ार रुपये और इसके लिए वह सी पे वाद लाते हैं। तो ऐसी स्थिति में केवल ए पर जो बकाया है तो उसके लिए सी यहाँ मुजरा का दावा नहीं कर सकता है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत पहली बार मिथ्या या तंग करने वाले दावों या प्रतिरक्षाओं के लिए प्रतिकारात्मक खर्चे का प्रावधान किया गया है। तो ऐसे जो प्रतिकारात्मक खर्चे हैं इनके बारे में जो प्रावधान है वह किस धारा में किया गया है? तो यह धारा पैंतीस क के अंतर्गत किया गया है, अर्थात पैंतीस ए में किया गया है। नेक्स्ट, आभूषणों का एक बक्सा ए अपने अभिकर्ता के रूप में बी के पास रखता है। सी का यह कथन है कि आभूषण ए ने उससे सदोष प्राप्त किए थे और वह उन्हें बी से लेने के लिए दावा करता है। तो ऐसी स्थिति में बी क्या कर सकता है? तो चूंकि इस मामले में ए जो है उसका एक एजेंट बी है, उसके पास अपना एक बक्सा ले जाकर रखता है और यहाँ सी है, सी बी से यह दावा करता है कि यह जो बक्सा है यह मेरा है और तुम इसे हमें दे दो। तो यहाँ पर इस बक्से को लेकर जो कि बी के कब्जे में इस समय है, ए और सी के बीच में विवाद है। तो ऐसी स्थिति में अगर ए बी जो है ए का एजेंट ना होता, उसका अभिकर्ता ना होता, तो दोनों के ऊपर अंतराभिवाची वाद दायर कर सकता था। लेकिन यहाँ पे बी जो है अंतराभिवाची वाद दायर नहीं कर सकता है क्योंकि वह उसका एजेंट है और एजेंट जो है वह अंतराभिवाची वाद दायर नहीं कर सकते हैं। तो चौथा विकल्प सही होगा। नेक्स्ट, गलत कथन बताइए। तो पहला है, जहां वाद की सुनवाई के लिए पुकार होने पर प्रतिवादी उपस्थित होता है लेकिन वादी उपस्थित नहीं होता है, तब न्यायालय द्वारा यह आदेश पारित किया जाएगा कि वाद को खारिज कर दिया जाए तथा वादी जो है उसी विषय वस्तु पर नया वाद लाने से प्रतिबंधित हो जाएगा। तो यह कथन सही है। इसके बारे में जो प्रावधान है आदेश नौ के नियम आठ के अंतर्गत दिया गया है। दूसरा है, एक पक्षीय पारित मूल डिक्री के विरुद्ध अपील नहीं हो सकती है। तो यही कथन गलत है क्योंकि इसके बारे में जो प्रावधान है वो धारा छियानवे की उपधारा दो में दिया गया है और इसमें यह बताया गया है कि एक पक्षीय पारित मूल डिक्री के विरुद्ध भी अपील हो सकती है। तीसरा कथन है, वादी एक पक्षीय डिक्री को अपास्त कराने के लिए उच्च न्यायालय में प्रार्थना पत्र दे सकता है जिसके द्वारा उसके विरुद्ध डिक्री पारित की गई थी। तो यह कथन सही है और इसके बारे में जो प्रावधान है आदेश नौ नियम तेरह के अंतर्गत दिया गया है।
कथन है, कोई न्यायालय एक पक्षीय पारित डिक्री को केवल इस आधार पर अपास्त नहीं करेगा कि समन की तामील में अनियमितता हुई थी, तो यह भी सही है और इसके बारे में भी जो प्रावधान है वो आदेश नौ नियम तेरह के अंतर्गत ही दिया गया है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत वाद दायर करने के स्थान के बारे में कोई भी आपत्ति किसी भी अपील या पुनरीक्षण न्यायालय के द्वारा तब तक नहीं सुनी जाएगी जब तक कि ऐसी जो आपत्ति है वह प्रथम बार के न्यायालय में की गई हो, दूसरा यथासंभव प्रथम अवसर पर की गई हो और परिणाम स्वरूप न्याय की विफलता हुई हो। अर्थात ये जब तीनों शर्तें एक साथ जो है पूरी होंगी तो ही उसे जो है सुना जाएगा। तो ये तीनों शर्तें पूरी होनी चाहिए और इसके बारे में जो प्रावधान है वो धारा इक्कीस के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत पुनरीक्षण की प्रकृति कैसी है? तो यह कार्यवाहियों के रोक के रूप में प्रवर्तित होता है, तो यह गलत है। वाद की रोक के रूप में प्रवर्तित होता है, यह भी गलत है। यह वाद तथा कार्यवाहियाँ दोनों की रोक के रूप में प्रवर्तित होता है, तो यह भी गलत है। चौथा कथन सही है क्योंकि यदि यह जो है किसी वाद या कार्यवाही की रोक के रूप में प्रवर्तित नहीं होता है सिवाय वहाँ के जहाँ वाद या कार्यवाहियों को हाई कोर्ट के द्वारा रोका गया हो। और इसके बारे में जो प्रावधान है धारा एक सौ पंद्रह की उपधारा तीन के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता की धारा दो उपधारा सोलह में विहित शब्द से क्या तात्पर्य है? तो विहित से तात्पर्य है नियमों द्वारा विहित। नेक्स्ट, एक प्रतिवादी को अपना लिखित कथन न्यायालय में दाखिल करना है, तो एक जो प्रतिवादी होता है अपना लिखित कथन न्यायालय में कितने समय के अंदर दाखिल कर देगा? तो इसके बारे में जो प्रावधान है आदेश आठ नियम एक के अंतर्गत दिया गया है और आदेश आठ नियम एक के अनुसार प्रतिवादी अपनी प्रतिरक्षा का लिखित कथन अर्थात अपना जो लिखित कथन है वह समन की तामील होने के तीस दिन के अंदर उसको दाखिल करेगा। अर्थात समन की तामील से तीस दिन के अंदर जो है प्रतिवादी अपना लिखित कथन न्यायालय में दाखिल करेगा। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता की धारा दो नौ के अंतर्गत निर्णय का क्या अर्थ है? तो निर्णय की जो परिभाषा है धारा दो उपधारा नौ के अंतर्गत दी गई है। इसके अनुसार एक निर्णय जो है आदेश या डिक्री के आधारों का कथन होता है, अर्थात आदेश या डिक्री के आधारों का जो कथन है उसी को ही निर्णय कहा जाता है। सिविल प्रक्रिया निम्न के बारे में प्रावधान करती है, तो धारा 115 जो है वो पुनरीक्षण के बारे में प्रावधान करती है, जबकि निर्देश के बारे में प्रावधान धारा 113 के अंतर्गत और पुनर्विलोकन के बारे में प्रावधान धारा 114 के अंतर्गत दिया गया है, जबकि उच्चतम न्यायालय में अपील के बारे में जो प्रावधान है वो धारा 109 के अंतर्गत दिया गया है।
नेक्स्ट, डीम्ड डिक्री से क्या तात्पर्य है? तो डीम्ड डिक्री से तात्पर्य है निर्णय का अंतिम पैराग्राफ जबकि डिक्री तैयार की जा रही हो। प्रक्रिया संहिता के किस उपबंध में अस्थायी व्यादेश दिए जाते हैं? तो अस्थायी व्यादेश के बारे में जो प्रावधान है वह आदेश उनतालीस नियम एक के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता की धारा इक्यानवे के अधीन लोक न्यूसेंस के लिए कौन वाद ला सकता है? तो धारा इक्यानवे के अनुसार लोक न्यूसेंस के लिए वाद जो है वह महाधिवक्ता के द्वारा या अन्य व्यक्तियों के द्वारा, जो कि दो या अधिक व्यक्तियों के द्वारा न्यायालय के अनुमति से लाया जा सकता है, भले उनको कोई विशेष हानि न हो रही हो। दिवानी प्रक्रिया संहिता के अधीन दायर किए गए कैविएट की अवधि कितनी होगी? तो कोई कैविएट जो है जो कि धारा 148 ए के तहत दायर किया जाता है तो इसकी अवधि 90 दिन तक की होती है। तो कैविएट एक तरह का आवेदन होता है न्यायालय के समक्ष। यह इस बात के लिए आवेदन किया जाता है कि यदि उसके विरुद्ध कोई मुकदमा दायर किया जाता है या भविष्य में दायर किए जाने की संभावना है तो ऐसी मुकदमा दायर किए जाने की स्थिति में उस व्यक्ति को सूचना दिया जाना आवश्यक है। तो यह एक तरह से नेचुरल जस्टिस के सिद्धांत पर आधारित है कि किसी व्यक्ति को सुने बिना न्यायालय के द्वारा कोई फैसला नहीं दिया जाना चाहिए और इसी को जो है कैविएट के बारे में से यही प्रावधान किया गया है। और एक जो आवेदन है, कैविएट है, वो दायर कर दिया जाता है तो यह अधिकतम नब्बे दिन तक प्रवर्तन में रहता है और नब्बे दिन बाद इसका का जो प्रभाव है वह समाप्त हो जाता है। और नब्बे दिन के बाद अगर कोई जो उसके खिलाफ मुकदमा दायर किया जाता है तो उसे सूचना दिया जाना न्यायालय की बाध्यता नहीं होगी। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के किस प्रावधान के अंतर्गत कलेक्टर को रिसीवर नियुक्त किया जा सकता है? तो किसी कलेक्टर को भी रिसीवर नियुक्त किया जा सकता है और इसके बारे में प्रावधान आदेश 40 नियम 5 के अंतर्गत दिया गया है। और जब ऐसा जो कलेक्टर है उसको रिसीवर नियुक्त किया जाता है तो उसमें उसकी सहमति आवश्यक है, बिना सहमति के वह रिसीवर के रूप में नहीं नियुक्त किया जा सकता और उसे केवल ऐसी संपत्ति के बारे में रिसीवर के रूप में नियुक्त किया जा सकता है जो संपत्ति राज्य सरकार को राजस्व देने वाली भूमि है। नेक्स्ट, रिसीवर कौन होता है? तो रिसीवर जो है यह एक न्यायालय का अधिकारी होता है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत एक अपील दायर की जा सकती है। तो अपील कैसे दायर की जाएगी? तो इसके बारे में जो प्रावधान है वो आदेश 41 के अंतर्गत दिया गया है और आदेश 41 के अनुसार कि जो अपील है वह ज्ञापन के माध्यम से दायर की जाती है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा प्रावधान सिविल प्रक्रिया संहिता के अनुसार मुजरा से संबंधित है? तो मुजरा से संबंधित जो प्रावधान है वह आदेश 8 और नियम 6 के अंतर्गत दिया गया है और आदेश 8 नियम 6 के अंतर्गत वैध मुजरा के बारे में प्रावधान किया गया है। अर्थात ऐसा जो धनराशि है जब निश्चित होती है जिसको मुजरा किया जाना है वह धनराशि निश्चित है तो उसको वैध मुजरा कहा जाएगा, जबकि धनराशि अनिश्चित है तो उसको सामयिक मुजरा कहा जाएगा। और सामयिक मुजरे के बारे में जो प्रावधान है वह आदेश बीस नियम उन्नीस के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता निम्न में से किसके संदर्भ में लागू नहीं होती है? तो cpc जो है भूमि विधि, स्थानीय विधि के मामलों में लागू नहीं होती है, बाकी दीवानी मामलों में, राजस्व मामलों में और सेवा संबंधी मामलों में यह लागू होती है। नेक्स्ट, डिक्री धारक से ऐसा व्यक्ति अभिप्रेत है जिसके पक्ष में कोई डिक्री पारित की गई है या कोई निष्पादन योग्य आदेश दिया गया है। तो यह परिभाषा किस धारा के अंतर्गत दी गई है? तो यह परिभाषा धारा दो उपधारा तीन के अंतर्गत दी गई है और डिक्री को धारा दो के उपधारा दो के अंतर्गत परिभाषित किया गया है, जबकि जिला को धारा दो के उपधारा चार के अंतर्गत परिभाषित किया गया है। नेक्स्ट नेक्स्ट डिक्री धारक शब्द को किस धारा में परिभाषित किया गया है? तो फिर से वही क्वेश्चन है, तो डिक्री धारक को धारा दो उपधारा तीन के अंतर्गत परिभाषित किया गया है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता का आदेश तेईस निम्न पर लागू होता है। तो आदेश तेईस जो है वह किस पर लागू होता है? तो यह जो है वाद को वापस लेने पर मामले में लागू होता है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता की धारा ग्यारह के किस स्पष्टीकरण में आन्वयिक प्रांगन्याय का व्याख्या की गई है? तो आन्वयिक प्रांगन्याय की व्याख्या जो है यह स्पष्टीकरण चार के अंतर्गत की गई है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता की धारा अठारह क्या उपबंधित करती है? तो धारा अठारह के अंतर्गत यह प्रावधान किया गया है कि जब एक अचल संपत्ति के बारे में वाद प्रस्तुत करने का स्थान जो है वह अनिश्चित है तो ऐसी स्थिति में वाद कहाँ संस्थित किया जाएगा? तो यही जो प्रावधान है वह धारा अठारह के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट, निम्नलिखित कथनों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो डिक्री का जो निष्पादन है यह धारा बयासी के तहत किया जाता है। अनुरोध पत्र, इसके बारे में प्रावधान धारा सतहत्तर में दिया गया है। विधिक प्रतिनिधि के बारे में प्रावधान धारा पचास के अंतर्गत दिया गया है, जबकि वादों के संस्थित किए जाने के संबंध में प्रावधान धारा पंद्रह में दिया गया है। तो इस प्रकार से केवल तीसरा ही सुमेलित है और पहला, दूसरा और चौथा सुमेलित नहीं है। तो इस प्रकार से एक, दो, चार अर्थात दूसरा विकल्प सही है। नेक्स्ट, वाद का नामंजूर किया जाना संबंधी प्रावधान कहाँ वर्णित है? तो वाद के नामंजूरन संबंधी प्रावधान आदेश सात नियम ग्यारह के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट, प्रतिवादी पर दस्ती समन तामील करने के लिए वादी को दिया जा सकता है। तो दस्ती समन तामील का तात्पर्य है कि ये एक व्यक्ति है, इस पर समन की तामील किया जाता जाना है और बी जो है यह वादी है, तो ऐसी स्थिति में न्यायालय क्या करेगा कि खुद इसके समन न भेज करके बी को दे देगा कि बी जो है इस पर समन की तामील कराए और ऐसी तामील हो जाने के बाद बी इस समन को न्यायालय को वापस कर देगा। तो इसे ही दस्ती समन की तामील कहा जाता है और इसके बारे में जो प्रावधान है वह पाँच नियम नौ ए के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा एक द्वितीयक अपील पर एक वाद है? तो सेकंड अपील पर एक महत्वपूर्ण वाद मदन लाल बनाम बालकृष्ण का जो केस है यह सेकंड अपील पर है। नेक्स्ट, डिक्री पर किसके द्वारा अमल कराया जा सकता है, अर्थात डिक्री का निष्पादन किसके द्वारा कराया जा सकता है? तो डिक्री का जो निष्पादन है यह धारा अड़तीस के अनुसार या तो इसे पारित करने वाले न्यायालय द्वारा या उस न्यायालय द्वारा किया जाएगा जिसको यह निष्पादन के लिए भेजी जाती है। नेक्स्ट, एक प्रतिवादी को अपना लिखित कथन न्यायालय में दाखिल करने की समय सीमा क्या है? तो कोई जो प्रतिवादी है वह अपना जो लिखित कथन है वह न्यायालय में समन की तामील होने के तीस दिन के भीतर अथवा न्यायालय की अनुमति से नब्बे दिन के भीतर जो है वह दाखिल करेगा और इसके बारे में प्रावधान आदेश आठ में और नियम एक के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट, वाद संस्थित करने की आपत्ति प्रथम बार के न्यायालय में स्वीकृत होगी, यह सिविल प्रक्रिया संहिता की किस धारा के अंतर्गत दिया गया है? तो यह जो प्रावधान है वो cpc की धारा इक्कीस के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट, कोई व्यक्ति विदेशी राज्य पर वाद ला सकता है। तो विदेशी राज्य पर अगर कोई वाद लाना है तो यह जो वाद है धारा छियासी के तहत केंद्र सरकार की सहमति से ही लाया जा सकता है। निम्नलिखित प्रावधानों तथा संबंधित धाराओं को सुमेलित कीजिए। तो पहला है शपथ पत्र। तो शपथ पत्र के बारे में प्रावधान आदेश उन्नीस के अंतर्गत दिया गया है। निर्णय पूर्व गिरफ्तारी के बारे में प्रावधान आदेश अड़तीस के अंतर्गत दिया गया है। साक्ष्यों की परीक्षा के लिए कमीशन, इसके बारे में प्रावधान आदेश 26 के अंतर्गत दिया गया है, जबकि निर्धन व्यक्तियों द्वारा वाद के बारे में प्रावधान आदेश 33 के अंतर्गत दिया गया है। तो इस प्रकार से प्रकार से तीन चार एक दो अर्थात तीसरा विकल्प सही है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा निर्धारण डिक्री की परिभाषा के अंतर्गत नहीं आता है? तो पहला है ऐसा विनिश्चय जो न्यायालय के समक्ष पक्षकारों के अधिकारों से संबंधित विवादग्रस्त विषयों में से कुछ विषयों को अंतिम रूप से अवधारित करता है, तो यह डिक्री कहलाता है, यह सही है। वाद पत्र का अस्वीकार किया जाना, यह भी डिक्री कहलाता है। सिविल प्रक्रिया संहिता की धारा 144 के अंतर्गत किसी प्रश्न का अवधारण भी डिक्री कहलाती है, लेकिन व्यतिक्रम के लिए खारिज, जब वाद का खारिज किया जाता है तो यह डिक्री नहीं है।
नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता उत्तर प्रदेश संशोधन अधिनियम 2003 किससे संबंधित है? तो यह जो संशोधन है 2003 में धारा 115 के अंतर्गत जो पुनरीक्षण से संबंधित है इसमें किया गया था। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन अभिवचन का नियम नहीं है? तो अभिवचन का जो नियम है उसमें तथ्यों का अभिवचन किया जाता है, विधि का नहीं, यह सही है। विधि का कथन करें, तथ्यों का अभिवचन करें, तो यह कथन गलत है क्योंकि यह जो है अभिवचन का नियम में नहीं आता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो पहला है विचाराधीन न्याय। तो विचाराधीन न्याय के बारे में जो प्रावधान है वह धारा 10 के अंतर्गत दिया गया है। प्रांग न्याय के बारे में प्रावधान धारा 11 के अंतर्गत दिया गया है। निर्णय और डिक्री इसके बारे में प्रावधान यह धारा 33 के अंतर्गत दिया गया है। और साक्षी को समन इसके बारे में प्रावधान धारा 80 के अंतर्गत नहीं दिया गया है, बल्कि धारा 80 में सूचना के बारे में प्रावधान किया गया है। तो इस प्रकार से पहला, दूसरा और चौथा यह सुमेलित नहीं है, जबकि तीसरा जो है यह सही सुमेलित है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा वाद प्रांग न्याय से संबंधित है? तो प्रांग न्याय से संबंधित जो केस है वह सत्याचरण बनाम देवराजन का केस है। नेक्स्ट, जहां न्यायालय की स्थानीय अधिकारिता की सीमाएं अनिश्चित हों वहां वाद संस्थित करने का स्थान सिविल प्रक्रिया संहिता के किस धारा के अनुसार निर्धारित होगा? तो ऐसी स्थिति में जो स्थान है वो धारा 18 के अनुसार निर्धारित किया जाएगा। सभी सिविल न्यायालय को किन वादों के विचारण की अधिकारिता होती है? तो इसके बारे में जो प्रावधान है वो धारा 9 के अंतर्गत दिया गया है। तो धारा 9 के अनुसार सभी सिविल न्यायालयों को उन वादों के अलावा जिनका संज्ञान अभिव्यक्त या विवक्षित रूप से वर्जित है, सभी सिविल प्रकृति के वाद का विचारण की अधिकारिता होती है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस वाद में यह निर्धारित किया गया है कि अंतर्निहित अधिकार न्यायालय को प्रदान नहीं किया गया है, बल्कि यह शक्ति जो है वो न्यायालय के अंतर्गत अंतर्निहित होती है? तो ऐसा निर्णय सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा मनोहर लाल बनाम सेठ हीरा लाल के केस में दिया गया था। और अंतर्निहित शक्ति के बारे में जो प्रावधान है वो cpc के धारा एक सौ इक्यावन के अंतर्गत दिया गया है और यह अधिकार प्रत्येक न्यायालय को प्राप्त होता है, जबकि सीआरपीसी की जो धारा चार सौ बयासी के अंतर्गत अंतर्निहित अधिकार के बारे में जो प्रावधान किया गया है वह अधिकार केवल हाई कोर्ट को प्राप्त होता है, लेकिन cpc के अंतर्गत यह अधिकार सभी न्यायालयों को प्राप्त होता है। नेक्स्ट, पक्षकारों की सहमति से न्यायालय द्वारा पारित डिक्री के विरुद्ध अपील नहीं की जा सकती है। तो यह उपबंध cpc की किस धारा के अंतर्गत दिया गया है? तो इसके बारे में जो प्रावधान है वो cpc की धारा छियानवे खंड तीन के अंतर्गत दिया गया है। इसके अनुसार जबकि कोई जो डिक्री है पक्षकारों की सहमति से पारित की गई है तो यह माना जाएगा कि उसमें कोई भी पक्षकार पीड़ित नहीं है और के विरुद्ध कोई अपील नहीं की जा सकेगी।
नेक्स्ट, cpc के आदेश आठ नियम छः के अधीन कोई मुजरा कब मान्य है? तो मुजरा के बारे में जो प्रावधान है आदेश आठ के नियम छः के अंतर्गत दिया गया है। यह जो मुजरा है वह वैध मुजरा कहा जाता है और इससे तात्पर्य है कि जब प्रतिवादी द्वारा किसी धनराशि का मुजरा चाहा गया है और वह जो धनराशि है वह निश्चित है तो ऐसे मामले में मुजरा मान्य है। जबकि जो सामयिक मुजरा होता है, सामयिक मुजरा में ये जो धनराशि है वह न्यायालय के द्वारा निश्चित की जाती है, क्योंकि वह इस मामले में निश्चित नहीं होती है, तो उसे सामयिक मुजरा कहा जाता है। तो उसका निर्धारण साम्य के अनुसार किया जाता है। जबकि वैध मुजरा के बारे में प्रावधान आदेश आठ नियम छः के अंतर्गत किया गया है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित है? तो पहला है अस्थायी व्यादेश, इसके बारे में प्रावधान आदेश उनतालीस के अंतर्गत दिया गया है। निर्धन व्यक्ति द्वारा वाद के बारे में प्रावधान आदेश तैंतीस के अंतर्गत दिया गया है। अपील न्यायालय की शक्ति, तो अपील न्यायालय की शक्तियों के बारे में प्रावधान धारा एक सौ सात के अंतर्गत दी गई है। और कैविएट दायर करने के संबंधी जो प्रावधान है वो धारा एक सौ अड़तालीस के अंतर्गत दिया गया है। तो इस प्रकार से एक, दो और चार ये सही सुमेलित हैं, बल्कि तीसरा सुमेलित नहीं है। नेक्स्ट, गलत उत्तर बताइए। तो गलत उत्तर पूछा है इसमें से एक सिविल न्यायालय द्वारा पारित डिक्री का निष्पादन किसके द्वारा कराया जा सकता है? तो एक सिविल न्यायालय के द्वारा जो डिक्री पारित की जाती है तो उसका निष्पादन कौन न्यायालय कराएगा, इसके बारे में जो प्रावधान है वो धारा अड़तीस के अंतर्गत दिया गया है। इसके अनुसार जो डिक्री का निष्पादन है डिक्री पारित करने वाले न्यायालय द्वारा किया जा सकता है। किसे न्यायालय द्वारा किया जा सकता है? जिसे डिक्री पारित करने वाला न्यायालय डिक्री का निष्पादन करने के लिए अंतरित करता है, तो ये भी सही है। किसी भी न्यायालय द्वारा जो डिक्री पास करने वाले न्यायालय के समकक्ष अधिकारिता रखता है, तो गलत उत्तर पूछा है तो यही गलत है, बाकी पहला और दूसरा सही है। पहला और दूसरा में जो न्यायालय दिया गया है इसके द्वारा निष्पादित किया जा सकता है, लेकिन यहाँ जो पूछा है किसी भी न्यायालय के द्वारा जो समकक्ष अधिकारिता रखता है तो इसके द्वारा डिक्री का निष्पादन नहीं किया जा सकता और यही कथन गलत है। नेक्स्ट, निम्न मामले में न्यायालय कमीशन जारी नहीं कर सकता है। तो न्यायालय के द्वारा कमीशन जारी करने के बारे में जो प्रावधान है वो आदेश 26 में और धारा 75 के अंतर्गत दिया गया है। आदेश 26 और धारा 75 में दिया गया है। इसके अनुसार जो कमीशन जारी किया जाता है वो किस उद्देश्य के लिए किया जाता है इसके बारे में बताया गया है। तो इसके अनुसार किसी व्यक्ति की परीक्षा करने के लिए, लेखाओं के परीक्षण के लिए, विभाजन के लिए, इसके लिए जो कमीशन जारी किया जा सकता है। लेकिन डिक्री का निष्पादन कराने के लिए कमीशन जारी नहीं किया जाता, बल्कि डिक्री का निष्पादन है वह न्यायालय स्वयं कराता है। इसके लिए कमीशन जारी करने की आवश्यकता नहीं होती है।
धारा 75 के अनुसार जो जो प्रयोजन बताए गए हैं कि कमीशन किस प्रयोजन के लिए जारी किया जाएगा, तो उसमें यह बताया गया है कि किसी व्यक्ति की परीक्षा के लिए, स्थानीय अन्वेषण करने के लिए, लेखाओं की परीक्षा के लिए, विभाजन के लिए, कोई वैज्ञानिक या तकनीकी अन्वेषण करने के लिए, तो और किसी संपत्ति का विक्रय करने के लिए जो कि शीघ्र क्षयशील संपत्तियां हैं, तो इन जो प्रयोजनों के लिए कमीशन जारी किया जा सकता है, लेकिन डिक्री का निष्पादन के लिए कमीशन जारी नहीं किया जाता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित है? तो पहला, निर्णीत ऋणी की साम्या, इसके बारे में प्रावधान धारा उनचास के अंतर्गत दिया गया है। विशेषाधिकार प्राप्त दस्तावेज, तो इसके बारे में प्रावधान धारा उनतीस के अंतर्गत नहीं दिया गया है, बल्कि धारा उनतीस के अंतर्गत विदेशी समनों की तामील के बारे में प्रावधान किया गया है। तीसरा है विधिक प्रतिनिधि द्वारा जो वाद किया जाता है, तो इसके बारे में प्रावधान धारा पचास में है, ये सही सुमेलित है। और निर्धन व्यक्ति के द्वारा जो वाद है और इसके बारे में प्रावधान धारा नहीं बल्कि आदेश तैंतीस के अंतर्गत दिया गया है। तो इस प्रकार से एक तीन चार अर्थात चौथा विकल्प सही सुमेलित है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता की कौन सी धारा धन की डिक्री के निष्पादन में स्त्रियों की गिरफ्तारी या निरोध का प्रतिषेध करती है? तो इसके बारे में जो प्रावधान है वो धारा छप्पन के अंतर्गत दिया गया है। धारा 132 के अंतर्गत ऐसी स्त्रियां जो कि रूढ़ियों या रीति रिवाजों के अनुसार लोगों के सामने आने से विवश नहीं की जानी चाहिए, जिसे पर्दानसीन स्त्री कहते हैं, ऐसी स्त्री को न्यायालय के समक्ष उपस्थित होने से छूट दी जाती है। और धारा छप्पन के अंतर्गत धन की डिक्री में स्त्रियों की गिरफ्तारी से छूट का प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता की धारा 114 को किसके साथ पढ़ा जाना चाहिए? तो धारा 114 के अंतर्गत पुनर्विलोकन के बारे में प्रावधान किया गया है और यह प्रावधान आदेश सैंतालीस नियम एक के अंतर्गत भी किया गया है। नेक्स्ट, पारिवारिक न्यायालय के न्यायाधीशों को उच्च न्यायालय में प्रोन्नति करने के लिए विचार नहीं किया जा सकता है। तो सर्वोच्च न्यायालय ने यह निर्णय किस केस में दिया गया था? तो ऐसा निर्णय सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा एस डी जोशी बनाम high court of judicature Mumbai के केस में दिया गया था। इस मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने कहा था कि जो फैमिली कोर्ट के जज हैं उनको हाई कोर्ट में प्रमोट नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट, रेस सब जुडिस या विचाराधीन न्याय शब्दावली से क्या अभिप्राय है? तो विचाराधीन न्याय का तात्पर्य है कि कोई वाद संस्थित करने से रोकना है, जिससे कि वादों की बहुलता को रोका जा सके और यह राज्य के हित में होता है। और विचाराधीन न्याय के बारे में जो प्रावधान है वो धारा दस के अंतर्गत cpc में दिया गया है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता में प्लीडर को किस धारा के अंतर्गत परिभाषित किया गया है?
तो प्लीडर की परिभाषा cpc की धारा दो के उपधारा पंद्रह के अंतर्गत दी गई है। इसके अनुसार प्लीडर ऐसा व्यक्ति होता है जो कि न्यायालय में किसी अन्य व्यक्ति की तरफ से उपस्थित होता है और उसकी तरफ से अभिवचन करता है और इसके अंतर्गत वकील या किसी उच्च न्यायालय का अटार्नी आता है। तो इस प्रकार से प्लीडर की जो परिभाषा है वो धारा दो उपधारा पंद्रह के अंतर्गत दी गई है। नेक्स्ट, cpc के किस धारा में आदेश को परिभाषित किया गया है? तो आदेश को cpc की धारा दो उपधारा चौदह के अंतर्गत परिभाषित किया गया है। और आदेश से तात्पर्य है कि सिविल न्यायालय का कोई ऐसा विनिश्चय जो कि डिक्री नहीं है वह आदेश कहलाता है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के निम्न में से कौन सी धारा दीवानी न्यायालय के धन संबंधी क्षेत्राधिकार से संबंधित है? तो दीवानी न्यायालय के धन संबंधी क्षेत्राधिकार से जो संबंधित धारा है वो धारा छः है और धारा छः के अंतर्गत वह सीमा निर्धारित की गई है। अभिव्यक्त रूप से तो नहीं की गई है, लेकिन वो बताया गया है कि कोई भी न्यायालय उसकी मामूली धन संबंधी अधिकारिताओं के अंदर ही किसी मामले का विचारण करेगा। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता की धारा 115 में किसका प्रावधान है? तो धारा 115 के अंतर्गत रिवीजन अर्थात पुनरीक्षण के बारे में प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता का कौन सा प्रावधान यह कहता है कि एक व्यक्ति समान हित के लिए सबकी तरफ से वाद दायर कर सकता है या बचाव कर सकता है? तो इसके बारे में जो प्रावधान है वो cpc के आदेश एक नियम आठ के अंतर्गत दिया गया है। इसे ही प्रतिनिधिवाद के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता की धारा 115 के अंतर्गत सभी वाद दायर किए जाएंगे। तो सभी वाद निम्नतम श्रेणी के सक्षम न्यायालय के अंतर्गत दायर किए जाएंगे। इसके बारे में जो प्रावधान है वो धारा 15 के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता की किस धारा के अंतर्गत अंतःकालीन लाभ की परिभाषा दी गई है? तो अंतःकालीन लाभ की परिभाषा धारा दो के उपधारा 12 के अंतर्गत दी गई है। अंतःकालीन लाभ से तात्पर्य ऐसे लाभ से है जिसे कोई व्यक्ति किसी संपत्ति पर अवैध रूप से कब्जा किया है और उस कब्जे के दौरान जो उस संपत्ति से जो वो लाभ प्राप्त करता है या वह मामूली तत्परता से लाभ प्राप्त कर सकता है, तो उस प्राप्त लाभ पर ब्याज सहित जो लाभ होता है उसी को अंतःकालीन लाभ कहा जाता है। नेक्स्ट, प्रांग न्याय का सिद्धांत निम्नलिखित में से किस सूत्र पर आधारित है? तो प्रांग न्याय का सिद्धांत इंटरेस्ट रिपब्लिका अट सिट फिनिश लिटियम सूत्र पर आधारित है।
इसका तात्पर्य है कि राज्य के हित में मुकदमेबाजी का अंत होना चाहिए और इसी के बारे में जो प्रावधान है वो प्रांग न्याय में किया गया है और प्रांग न्याय धारा ग्यारह cpc में प्रावधानित है। नेक्स्ट, एक डिक्री निष्पादित कराई जा सकती है। तो किसी डिक्री का निष्पादन जो है वो या तो उसे पारित करने वाले न्यायालय के द्वारा या ऐसे न्यायालय के द्वारा जिसे वह निष्पादन के लिए भेजी जाती है कराया जा सकता है और इसके बारे में प्रावधान cpc के धारा अड़तीस के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता में मुजरा और प्रतिदावा से संबंधित उपबंध किस आदेश में दिया गया है? तो मुजरा और प्रतिदावा के बारे में जो प्रावधान है वो आदेश आठ के अंतर्गत दिया गया है, जबकि आदेश छः में अभिवचन के बारे में प्रावधान है, आदेश सात में वाद पत्र के बारे में प्रावधान है और आदेश नौ के अंतर्गत पक्षकारों की उपस्थिति और उनकी अनुपस्थिति के जो परिणाम होंगे इसके बारे में प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट, लिखित कथन क्या है? तो लिखित कथन जो है वह किसी वादी के द्वारा जब वाद दायर किया जाता है तो उसके वाद में जो दावा किया गया होता है उसी दावे का जो उत्तर दिया जाता है प्रतिवादी के द्वारा, तो उसे ही लिखित कथन कहा जाता है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत जहां एक व्यक्ति जो वाद का आवश्यक पक्षकार है उसे पक्षकार के रूप में संयोजित नहीं किया जाता है तो यह मामला क्या कहलाता है? तो यह मामला असंयोजन का कहलाएगा, क्योंकि जब आवश्यक पक्षकार कोई है उसको संयोजित नहीं किया जाता है तो उसे असंयोजन का मामला कहा जाता है। और इसके बारे में जो प्रावधान है cpc के आदेश एक नियम नौ के अंतर्गत किया गया है। और जो कुसंयोजन होता है तो कुसंयोजन का तात्पर्य है कि जब किसी आवश्यक पक्षकार को किसी मामले में शामिल न करके किसी अन्य व्यक्ति को उसमें शामिल कर लिया जाता है तो उसे ही कुसंयोजन कहा जाता है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता की धारा 80 के प्रावधान कैसे हैं? तो धारा 80 के जो प्रावधान हैं वो आज्ञापक प्रकृति के हैं, अर्थात इनका पालन किया जाना जरूरी है। और धारा 80 के अंतर्गत सूचना के बारे में प्रावधान किया गया है, अर्थात जबकि किसी सरकार के विरुद्ध या राज्य के विरुद्ध कोई वाद किया जाता है तो ऐसे वाद दायर करने से पहले उसको सूचना दिया जाना आवश्यक होता है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता का कौन सा आदेश शपथ पत्र से संबंधित है? तो आदेश उन्नीस जो है यह शपथ पत्र से संबंधित है, जबकि आदेश सत्रह में स्थगन से संबंधित प्रावधान दिया गया है। आदेश छब्बीस में कमीशन जारी करने के बारे में प्रावधान है और आदेश उनतालीस के अंतर्गत अस्थायी व्यादेश के बारे में प्रावधान किया गया है।
नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता की धारा 25 में निम्नलिखित में से किसके बारे में प्रावधान किया गया है? तो धारा 25 के अंतर्गत वादों के अंतरण की सर्वोच्च न्यायालय की शक्ति के बारे में प्रावधान किया गया है, जबकि उच्च न्यायालय की और जिला न्यायालय की जो वादों के अंतरण की शक्ति होती है उसके बारे में प्रावधान धारा 24 के अंतर्गत किया गया है। नेक्स्ट, जब सिविल प्रक्रिया संहिता की धारा 80 के अंतर्गत सूचना रेलवे से संबंधित हो तो निम्न में से किस पर तामील की जाएगी? तो धारा 80 के अंतर्गत यह बताया गया है कि जब सरकार के विरुद्ध कोई वाद संस्थित किया जाता है तो उसको सूचना उसे दी जाएगी और ऐसी सूचना की तामील किसको की जाएगी, तो इसके बारे में भी प्रावधान धारा 80 के खंड एक के अंतर्गत किया गया है। तो जब केंद्र सरकार के विरुद्ध कोई वाद संस्थित किया जाता है तो ऐसे जो सूचना की तामील होगी वह उसके सचिव को की जाएगी, जबकि वह केंद्र सरकार के विरुद्ध है और रेलवे से संबंधित है तो वह रेलवे के महाप्रबंधक को अर्थात जनरल मैनेजर को उसकी जो तामील है की जाएगी। जब किसी राज्य सरकार के विरुद्ध कोई वाद संस्थित किया जाता है तो उसकी तामील उस सरकार के सचिव को या जिले के किसी कलेक्टर को उसकी तामील कराई जाएगी। तो यहाँ पूछा है कि जब रेलवे से संबंधित हो तो उसके रेल के महाप्रबंधक को उसकी तामील कराई जाएगी। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के निम्न धाराओं में से किनमें लोक खैरात या लोक न्यास से संबंधित वादों के लिए प्रावधान किया गया है? तो इसके बारे में जो प्रावधान है वो धारा बानवे और तिरानवे के अंतर्गत किया गया है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता की धारा एक सौ बावन न्यायालयों के आदेशों के संशोधन की शक्ति प्रदान करती है जो कि संबंधित है। तो यह संबंधित है लिखित या गणितीय भूल से या किसी आकस्मिक भूल से होने वाली त्रुटि से अगर संबंधित है तो न्यायालय धारा एक सौ बावन के तहत ऐसे आदेशों में संशोधन कर सकता है। तो इस प्रकार से ए और दो दोनों सही है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के निम्न में से कौन सा आदेश और नियम विवादकों की रचना का प्रावधान करते हैं? तो विवादकों की विरचना के बारे में जो प्रावधान है वो आदेश चौदह नियम एक के अंतर्गत किया गया है। नेक्स्ट, न्यायालय के बाहर विवादों के निपटारे के निम्न माध्यमों में से कौन सा सिविल प्रक्रिया संहिता की धारा नवासी में प्रावधानित नहीं है? तो धारा नवासी के अंतर्गत ऐसे तरीके बताए गए हैं जिनके माध्यम से न्यायालय के बाहर ही किसी मामले का निपटारा किया जा सकता है और इनमें शामिल हैं माध्यस्थतम, मध्यस्थता जिसे मेडिएशन कहते हैं, सुलह, न्यायिक निपटारा ये आता है, लेकिन इसमें वार्ता शामिल नहीं है, अर्थात वार्ता के माध्यम से न्यायालय के बाहर किसी मामले का निपटारा नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता की निम्न में से किस प्रावधान में वाद पत्र का निरस्तीकरण या खारिज किया जाना बताया गया है? तो वाद पत्र का जो निरस्त किया जाना है इसके बारे में प्रावधान आदेश सात नियम ग्यारह के अंतर्गत दिया गया है। और आदेश सात नियम ग्यारह के तहत कुछ आधार बताए गए हैं जबकि वादपत्र को नामंजूर कर दिया जाएगा। तो ये है जबकि वादपत्र में वाद का कारण ही प्रकट नहीं होता है, जहां दावाकृत अनुतोष का जो मूल्यांकन है वो कम किया गया है, अपर्याप्त स्टाम्प लगाया गया है और जो वाद है किसी विधि के द्वारा वर्जित है या वह दो प्रतियों में नहीं दाखिल किया जाता है, तो ऐसी जो परिस्थितियों में वाद पत्र को न्यायालय के द्वारा खारिज किया जा सकता है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के किस धारा में कैविएट दायर करने का प्रावधान किया गया है? तो कैविएट के बारे में प्रावधान धारा 148 ए के अंतर्गत दिया गया है। कैविएट ऐसी एक आवेदन होता है जो न्यायालय से किया जाता है और इसका उद्देश्य यह होता है कि जब विरोधी पक्षकार के द्वारा हमारे विरुद्ध कोई मुकदमा दायर किया जाए तो ऐसी स्थिति में हमको सूचना दी जानी चाहिए। तो इसी को कानून की भाषा में कैविएट कहा जाता है और इसके बारे में प्रावधान धारा 148 ए में दिया गया है। और जब कोई कैविएट का आवेदन दिया जाता है तो यह उसके दिए जाने की तारीख से 90 दिन तक प्रवर्तन में रहता है और 90 दिन बाद यह स्वतः समाप्त हो जाता है और इसके बाद भी इसे जारी रखने के लिए फिर से कैविएट दायर किया जा सकता है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता में आज्ञा पत्र से संबंधित प्रावधान किस धारा में दिया गया है? तो आज्ञा पत्र से संबंधित प्रावधान cpc की धारा 46 के अंतर्गत दिया गया है। इसके अनुसार जबकि डिक्री पारित करने वाला न्यायालय डिक्रीदार के आवेदन पर यह ठीक समझता है तो वह ऐसी डिक्री को किसी अन्य न्यायालय को अंतरित करेगा और उससे यह कहेगा कि जो डिक्री में संपत्ति निर्दिष्ट की गई है उस संपत्ति का कोई भाग कुर्क कर लिया जाए। अर्थात डिक्री पारित करने वाले न्यायालय के द्वारा किसी अन्य न्यायालय को डिक्री भेजकर यह उसे आज्ञा दी जाती है, उसे अनुमति दी जाती है कि वह वह डिक्री में कोई जो संपत्ति बताई गई है उस संपत्ति को कुर्क कर ले। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता का आदेश 29 किससे संबंधित है? तो आदेश 29 के अंतर्गत निगमों द्वारा या उनके विरुद्ध वाद लाने के बारे में प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से सिविल प्रक्रिया संहिता की किस धारा के अंतर्गत एक उच्च न्यायालय किसी वाद को स्थानांतरित कर सकता है?
तो उच्च न्यायालय की वादों के अंतरित करने की शक्ति है वो धारा 24 के अंतर्गत दी गई है, जबकि धारा 25 के अंतर्गत सर, सर्वोच्च न्यायालय की शक्ति बताई गई है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत एक न्यायालय किसी संपत्ति का प्रापक या रिसीवर नियुक्त कर सकता है। तो रिसीवर नियुक्त करने के बारे में प्रावधान आदेश 40 के अंतर्गत दिया गया है और आदेश 40 नियम 1 के अनुसार न्यायालय जो है किसी संपत्ति पर रिसीवर की नियुक्ति डिक्री से पहले या डिक्री के पश्चात नियुक्त कर सकता है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता की धारा 115 के अंतर्गत पुनरीक्षण किस न्यायालय में हो सकता है? तो पुनरीक्षण जो है वो उच्च न्यायालय के द्वारा किया जाता है। इसके बारे में प्रावधान धारा 115 के अंतर्गत किया गया है और पुनरीक्षण के द्वारा जो उच्च न्यायालय है वो यह चेक करता है कि उसके अधीनस्थ किसी न्यायालय के द्वारा कहीं ऐसी शक्ति का प्रयोग तो नहीं किया गया है कि जो कि उसमें निहित ही नहीं थी, या वह जो उसका अधीनस्थ न्यायालय है वह अपनी अधिकारता का प्रयोग करने में असफल रहता है, या उसने किसी अनियमितता से कार्य किया है। तो ऐसी स्थिति में ऐसे निर्णयों का पुनरीक्षण जो है वो उच्च न्यायालय के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत जहां एक व्यक्ति जो वाद का आवश्यक पक्षकार है उसे पक्षकार के रूप में संयोजित नहीं किया जाता है तो यह मामला असंयोजन का होगा और इसके बारे में जो प्रावधान है cpc के आदेश 1 और नियम 9 के अंतर्गत किया गया है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो अस्थायी व्यादेश के बारे में प्रावधान आदेश उनतालीस के अंतर्गत दिया गया है। कैविएट से संबंधित प्रावधान धारा 148 में दिया गया है और निर्धन व्यक्ति द्वारा वाद ये आदेश 33 के अंतर्गत लाया जाता है और न्यायालय की जो शक्तियां हैं, अपील न्यायालय की शक्तियां हैं, यह धारा 107 के अंतर्गत दी गई हैं, न कि धारा 102 के अंतर्गत। नेक्स्ट, सभी आदेशों एवं सूचना की तामीली संहिता के अंतर्गत किसी व्यक्ति पर की जाए या उसे दी जाए तो वो लिखित रूप में होंगी। यह उपबंध सिविल प्रक्रिया संहिता की किस धारा में दिया गया है? तो यह उपबंध cpc की धारा 142 के अंतर्गत दिया गया है। और धारा 144 के अंतर्गत ये प्रत्यास्थापन के लिए आवेदन के बारे में प्रावधान किया गया है। और धारा 142 नहीं 143 है, तो 143 के अंतर्गत डाक महसूल वसूल करने के बारे में प्रावधान है और धारा 141 के अंतर्गत मिसलेनियस कार्रवाइयों के बारे में प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के निम्नलिखित में से कौन सी धारा यह प्रावधान करती है कि पक्षकारों की सहमति से पारित डिक्री के विरुद्ध अपील नहीं की जा सकती है? तो ऐसा जो प्रावधान है cpc की धारा छियानवे खंड तीन के अंतर्गत दिया गया है और इसमें जब दो पक्षकार किसी मामले में सहमत हो जाते हैं तो वो पीड़ित नहीं माने जाते और और ऐसी सहमति से जब डिक्री पारित कर दी जाती है तो उस डिक्री के विरुद्ध कोई अपील नहीं की जा सकती है। और धारा छियानवे खंड एक के अंतर्गत यह प्रावधान किया गया है कि हर अपील उस न्यायालय में की जाएगी जो कि उसकी अपील सुनने के लिए सक्षम है। धारा छियानवे खंड दो के अंतर्गत एक पक्षीय पारित डिक्री के विरुद्ध अपील के बारे में प्रावधान है और धारा छियानवे खंड चार के तहत लघुवाद न्यायालयों के द्वारा पारित डिक्री से अपील के बारे में प्रावधान की गई है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत यदि न्यायालय की राय में प्रतिवादी सम्मान के योग्य है तब वह समन के स्थान पर क्या प्रतिस्थापित हो सकता है? तो इसके बारे में प्रावधान आदेश पाँच के नियम तीस के अंतर्गत दिया गया है। इसके अनुसार यदि न्यायालय की राय में प्रतिवादी ऐसा व्यक्ति है जो कि सम्मान का हकदार है तो वहाँ उसे समन के बदले पत्र भेजा जाएगा। वादी प्रतिवादी की मृत्यु के कारण वाद का जो है उपशमन नहीं होगा। तो इसके बारे में जो प्रावधान है वो आदेश 22 के नियम एक के अंतर्गत दिया गया है कि जब वादी या प्रतिवादी की मृत्यु हो जाती है लेकिन वाद लाने का जो अधिकार है वो बचा रहता है तो इसके कारण मृत्यु के कारण वाद का उपशमन नहीं हो जाएगा। नेक्स्ट, आन्वयिक प्रांग न्याय के सिद्धांत की व्याख्या उच्चतम न्यायालय द्वारा किस केस में की गई थी? तो यह व्याख्या दरियाव बनाम उत्तर प्रदेश राज्य के केस में की गई थी। और आन्वयिक प्रांग न्याय के बारे में जो प्रावधान है वो cpc की धारा 11 के स्पष्टीकरण चार में दी गई है। नेक्स्ट, न्यायालय के द्वारा अंतर्निहित शक्तियों का प्रयोग किया जा सकता है। तो अंतर्निहित शक्तियों के बारे में प्रावधान धारा एक सौ इक्यावन के अंतर्गत दिया गया है और इन शक्तियों का प्रयोग न्याय के उद्देश्यों के लिए और न्यायालय की प्रक्रिया के दुरुपयोग के निवारण के लिए, अर्थात इन दोनों के लिए किया जा सकता है। और यह cpc के अंतर्गत जो अंतर्निहित शक्तियां प्राप्त हैं वह सभी न्यायालयों को प्राप्त होती हैं, जबकि सीआरपीसी के अंतर्गत केवल उच्च न्यायालय को ही अंतर्निहित शक्ति प्राप्त होती है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा आदेश अपील योग्य है? तो कौन से आदेश अपील योग्य हैं, अर्थात किन आदेशों की अपील हो सकती है, इसके बारे में जो प्रावधान है cpc की धारा 104 के अंतर्गत और आदेश तिरालीस के अंतर्गत इसके बारे में प्रावधान किया गया है। तो इसके अनुसार ऐसे कोई आदेश जो कि धारा पैंतीस ए के तहत, धारा इक्यानवे के तहत, धारा बानवे के तहत या धारा पंचानवे के तहत या आदेश तिरालीस नियम एक के तहत जो आदेश पारित किए जाते हैं तो ऐसे आदेशों की अपीलें हो सकती हैं। तो इस प्रकार से यहाँ पूछा है कि कौन सा आदेश अपील योग्य है, तो यह आदेश जो पैंतीस ए के तहत पारित किया जाता है वह अपील योग्य है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस प्रश्न का निर्धारण निष्पादनकर्ता न्यायालय द्वारा नहीं किया जा सकता है? तो निष्पादनकर्ता न्यायालय के द्वारा किस प्रश्न का निर्धारण किया जाएगा, इसके बारे में प्रावधान धारा सैंतालीस के अंतर्गत दिया गया है। इसके अनुसार जो डिक्री का निष्पादन करने वाला न्यायालय है वह डिक्री के उन्मोचन संबंधी, निष्पादन संबंधी और डिक्री की तुष्टि से संबंधित प्रश्नों का निर्धारण कर सकता है, लेकिन डिक्री का संशोधन वह नहीं कर सकता है। और धारा सैंतालीस में ही यह बताया गया है कि जब कि यह प्रश्न उठता है कि कोई व्यक्ति किसी पक्षकार का प्रतिनिधि है या नहीं, तो ऐसे प्रतिनिधि का निर्धारण भी डिक्री का निष्पादन करने वाले न्यायालय के द्वारा किया जा सकता है और और इन प्रश्नों का निर्धारण करने के लिए अलग से वाद लाने की आवश्यकता नहीं होती है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता की धारा इक्यावन के अंतर्गत निम्नलिखित रीतियों में से किस रीति में न्यायालय डिक्री के निष्पादन कराने का आदेश नहीं दे सकता है? तो धारा इक्यावन के अंतर्गत निष्पादन कराने की न्यायालय की शक्तियों के बारे में प्रावधान किया गया है और न्यायालय अपनी इस शक्ति के तहत डिक्री का निष्पादन कराते समय डिक्री की जो संपत्ति है उसको परिदान कर सकता है, उसकी कुर्की और विक्रय कर सकता है, रिसीवर की नियुक्ति कर सकता है, लेकिन इस पर पक्षकार के समन के द्वारा उसका जो निष्पादन है वो नहीं कराया जा सकता है। सिविल प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत एक कलेक्टर को किस प्रावधान के तहत रिसीवर नियुक्त किया जा सकता है? तो एक कलेक्टर भी किसी संपत्ति के लिए रिसीवर नियुक्त किया जा सकता है और इसके बारे में जो प्रावधान है वो आदेश 40 नियम 5 के अंतर्गत दिया गया है। और इसके अनुसार जबकि संपत्ति सरकार को राजस्व देने वाली भूमि है तो ऐसी स्थिति में न्यायालय के द्वारा कलेक्टर की सहमति से उसे उस संपत्ति का रिसीवर नियुक्त किया जा सकता है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत जब समन की तामील प्रतिवादी के घर पर अनुपस्थिति के कारण उचित समय में नहीं हो पाती है तो समन की तामील किस पर की जा सकती है? तो जब समन की तामील प्रतिवादी पर नहीं हो पाती है तो ऐसी स्थिति में उसके वयस्क बेटे के ऊपर या वयस्क अगर बेटी होती तो उसके ऊपर भी ऐसी तामीली कराई जा सकती थी। नेक्स्ट, वेतन का प्रथम एक हज़ार तथा बाकी का दो तिहाई भाग कुर्क अथवा विक्रय नहीं किया जा सकता है। तो वेतन का एक हज़ार तथा बाकी का दो तिहाई कुर्क नहीं किया जा सकता है।
तो ऐसी कुर्की भरण पोषण से अन्यथा की डिक्री अगर है तो उसके निष्पादन में कुर्क नहीं की जा सकती है। इसका तात्पर्य है कि जैसे किसी व्यक्ति का वेतन दस हज़ार रुपये है तो उसके वेतन का प्रथम एक हज़ार छोड़ दिया गया, बचा नौ हज़ार, और उसका दो तिहाई भाग कुर्क नहीं किया जाएगा। तो अर्थात छः हज़ार, नौ हज़ार में से भी छः हज़ार कुर्क नहीं किया जाएगा। तो इस प्रकार से यदि किसी व्यक्ति का वेतन दस हज़ार रुपये है तो भरण पोषण से भिन्न कोई डिक्री है तो उसके निष्पादन में इस दस हज़ार में से केवल तीन हज़ार रुपये ही कुर्क किया जा सकता है। लेकिन यदि भरण पोषण की डिक्री है तो उसमें यह नियम लागू नहीं होगा, बल्कि वहाँ पे सीधा सीधा उसके वेतन का दो तिहाई भाग कुर्क कर लिया जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा प्रश्न डिक्री का निष्पादन करने वाले न्यायालय के द्वारा निर्धारित किया जाएगा? तो इसके बारे में प्रावधान धारा सैंतालीस के अंतर्गत दिया गया है। तो ऐसे प्रश्नों का निर्धारण निष्पादन न्यायालय द्वारा किया जाता है, जो कि उसके निष्पादन से संबंधित है, उन्मोचन से संबंधित है, पुष्टि से संबंधित है। अर्थात इन सभी प्रश्नों का जो निर्धारण है वह निष्पादन करने वाले न्यायालय के द्वारा किया जा सकता है। नेक्स्ट, किसी संपत्ति पर सदोष कब्जे के दौरान प्राप्त लाभ कैसा है? तो यह जो लाभ है वो आकस्मिक भी हो सकता है, वास्तविक भी हो सकता है और सशर्त भी हो सकता है। तो इस प्रकार से ये सभी सही हैं। नेक्स्ट, cpc की धारा 100 के अंतर्गत दूसरी अपील उच्च न्यायालय में निम्नलिखित में से किस आधार पर की जा सकती है? तो दूसरी अपील हमेशा उच्च न्यायालय के अंतर्गत की जाएगी और ऐसी जो अपील है वो विधि के सारवान प्रश्न पर ही की जा सकती है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्ति निष्पादन के लिए आवेदन नहीं कर सकता है? तो निष्पादन के लिए आवेदन डिक्री प्राप्त करने वाला व्यक्ति कर सकता है, उसका प्रतिनिधि कर सकता है और डिक्री धारक के अंतर्गत दावा करने वाला व्यक्ति भी कर सकता है। लेकिन निर्णीत ऋणी जो है, अर्थात जो प्रतिवादी है, अर्थात जो मुकदमा हार गया है, तो ऐसा व्यक्ति डिक्री के निष्पादन के लिए आवेदन नहीं कर सकता है। नेक्स्ट, धारा 113 के अंतर्गत निर्देश के लिए कौन आवेदन कर सकता है? तो धारा 113 के तहत निर्देश के बारे में प्रावधान किया गया है और निर्देश के लिए आवेदन न्यायालय के द्वारा किया जाता है। धारा 113 के अनुसार किसी न्यायालय के द्वारा किसी मामले को उच्च न्यायालय को तब निर्देशित किया जा सकता है जबकि उसका यह समाधान हो जाता है कि उसके समक्ष लंबित किसी मामले में कोई अधिनियम, अध्यादेश, विनियम या अधिनियम आदि की वैधता का कोई प्रश्न अंतर्विष्ट है, तो ऐसे प्रश्नों का निर्धारण करने के लिए ऐसा न्यायालय जो है वह उच्च न्यायालय को निर्देशित कर देगा।
नेक्स्ट, यह एक दावे का कथन है। एक दस्तावेज जिसके प्रस्तुत किए जाने पर वाद संस्थित किया जाता है तो इसे क्या कहते हैं? तो इसे वादपत्र कहा जाता है, क्योंकि नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के आदेश 42 में क्या उपबंध किया गया है? तो आदेश 42 के अंतर्गत अपीली डिक्रियों की अपील के बारे में प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता का निम्न में से कौन सा उपबंध शपथ पत्र से संबंधित है? तो शपथ पत्र से संबंधित उपबंध है आदेश 19 के अंतर्गत किया गया है, जबकि आदेश 17 में स्थगन से संबंधित प्रावधान है। आदेश 26 में कमीशन जारी करने के बारे में प्रावधान दिया गया है और आदेश उनतालीस के तहत अस्थायी व्यादेश दिया जाता है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के किस उपबंध के अंतर्गत न्यायालय द्वारा वाद हेतु प्रकट नहीं होने के कारण वाद पत्र नामंजूर कर दिया जा सकता है? तो जब किसी वाद पत्र में उसका वाद हेतु अर्थात वाद का कारण ही प्रकट नहीं होता है तो उसे नामंजूर कर दिया जा सकता है और इसके बारे में प्रावधान आदेश सात नियम ग्यारह ए के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता में निर्णय के पूर्व कुर्की का उपबंध कहाँ दिया गया है? तो निर्णय से पूर्व कुर्की के बारे में प्रावधान आदेश अड़तीस नियम पाँच से लेकर तेरह तक के अंतर्गत दिया गया है, जबकि आदेश अड़तीस में ही नियम एक से लेकर चार तक में निर्णय से पूर्व गिरफ्तारी के बारे में प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता में दाम्पत्य अधिकारों के प्रतिस्थापन के विनिर्दिष्ट पालन या व्यादेश के लिए डिक्री के निष्पादन का प्रावधान कहाँ दिया गया है? तो ऐसा प्रावधान आदेश इक्कीस नियम बत्तीस के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट, मिथ्या या तंग करने वाले दावों या प्रतिरक्षाओं के लिए प्रतिकारात्मक खर्चे हेतु न्यायालय सिविल प्रक्रिया संहिता के अधीन अधिकतम कितनी राशि के लिए आदेश दे सकता है? तो आदेश पैंतीस ए के तहत जो ऐसा आदेश है वह अधिकतम तीन हज़ार रुपये तक के लिए दिया जा सकता है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के अधीन एक गार्निशी आदेश दिया जाता है। तो गार्निशी आदेश निर्णीत ऋणी के ऋणी को दिया जाता है, अर्थात ऐसा व्यक्ति जो निर्णीत ऋणी है उसका कर्जदार है तो उसी को गार्निशी कहा जाता है और ऐसे कर्जदार को यह आदेश दिया जाएगा न्यायालय के द्वारा कि वह निर्णीत ऋणी को उसका जो कर्ज है उसकी वापसी न करे।
नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा आदेश मुजरा तथा प्रतिदावा से संबंधित है? तो मुजरा और प्रतिदावा से संबंधित आदेश आदेश आठ है, जबकि आदेश छः के अंतर्गत अभिवचन के बारे में प्रावधान किया गया है और यह बताया गया है कि अभिवचन के अंतर्गत वाद पत्र या लिखित कथन आता है। तो इसमें वाद पत्र के बारे में प्रावधान आदेश सात के अंतर्गत किया गया है और लिखित कथन, मुजरा या प्रतिदावा के बारे में प्रावधान आदेश आठ के अंतर्गत किया गया है और आदेश नौ के अंतर्गत न्यायालय द्वारा पक्षकारों की परीक्षा के बारे में प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट, संहिता के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो पहला है धारा पचास में दिया गया है, ये सुमेलित है। अनुरोध पत्र के बारे में प्रावधान धारा सतहत्तर में दिया गया है, ये भी सुमेलित है। और सूचना से संबंधित प्रावधान ये धारा अस्सी में है, ये भी सुमेलित है। विचाराधीन वाद का सिद्धांत ये धारा ग्यारह में नहीं है बल्कि धारा दस के अंतर्गत दिया गया है और धारा ग्यारह में प्रांग न्याय के बारे में प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संशोधन अधिनियम दो हज़ार दो कब प्रवर्तित हुआ? तो यह अधिनियम एक जुलाई सन 2002 को प्रवर्तित हुआ था। नेक्स्ट, यदि किसी डिक्री के निष्पादन की प्रक्रिया के दौरान यह प्रश्न उठता है कि एक व्यक्ति पक्षकार का प्रतिनिधि है या नहीं, तो ऐसे प्रश्न को निम्नलिखित में से किस न्यायालय द्वारा विनिश्चित किया जाएगा? तो धारा सैंतालीस के अनुसार ऐसे प्रश्न का विनिश्चय ऐसे न्यायालय के द्वारा किया जाएगा जो उस डिक्री का निष्पादन कर रहा है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता की धारा चौरानवे की अनुपूरक कार्यवाही में क्या शामिल नहीं होता है? तो धारा चौरानवे के तहत जो अनुपूरक कार्यवाहियाँ की व्यवस्था की गई है उसके तहत निर्णय से पूर्व गिरफ्तारी की जा सकती है, अस्थायी व्यादेश दिया जा सकता है, निष्पादकों की नियुक्ति की जा सकती है, लेकिन इसके अंतर्गत निर्णय पूर्व जब्ती के बारे में कोई प्रावधान नहीं है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के अधीन विदेशी न्यायालय से क्या अभिप्रेत है? तो विदेशी न्यायालय की जो परिभाषा है वह धारा दो के उपधारा पाँच के अंतर्गत दी गई है। इसके अनुसार विदेशी न्यायालय से तात्पर्य ऐसे न्यायालय से है जो भारत से बाहर स्थित है और केंद्रीय सरकार के प्राधिकार से स्थापित नहीं किया गया है, तो ऐसा न्यायालय विदेशी न्यायालय माना जाएगा।
नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता में प्रयुक्त शब्दावली वादार्थ संरक्षक से क्या अभिप्रेत है? तो वादार्थ संरक्षक से अभिप्रेत है एक व्यक्ति जो अवयस्क व्यक्ति की तरफ से प्रतिरक्षा करता है। अवयस्क प्रतिवादी के लिए वादार्थ संरक्षक की नियुक्ति के बारे में प्रावधान यह आदेश 32 के नियम तीन के अंतर्गत दिया गया है। इसमें यह कहा गया है कि जब प्रतिवादी अवयस्क है, वहाँ न्यायालय उसकी बचाव के लिए एक वादार्थ संरक्षक की नियुक्ति करेगा। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता की निम्नलिखित में से किस धारा में वादों को संस्थित करने से संबंधित प्रावधान किया गया है? तो वादों को संस्थित करने के बारे में प्रावधान यह धारा 26 में और आदेश 4 के अंतर्गत दिया गया है। इसके अनुसार हर वाद वाद पत्र को उपस्थित करके संस्थित किया जाएगा, शपथ पत्र द्वारा इसे साबित किया जाएगा और सभी जो वाद हैं वो दो प्रतियों में प्रस्तुत किया जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सिविल प्रकृति का वाद नहीं है? तो पहला, पूजा से संबंधित अधिकारों के लिए वाद, यह सिविल प्रति पहला पूजा से संबंधित अधिकारों के लिए वाद, तो यह सिविल प्रकृति का वाद होगा। दूसरा, केवल धार्मिक अधिकारों को अंतर्ग्रस्त करने वाला वाद, तो यह दीवानी प्रकृति का वाद नहीं है। बाकी भाटक के लिए वाद, वंशानुगत पद के लिए वाद, तो यह आ, सिविल नेचर के वाद हैं और इसके बारे में प्रावधान धारा नौ के अंतर्गत cpc में किया गया है। नेक्स्ट, देहरादून में निवास करने वाला अ लखनऊ में ब को पीटता है, तो ब अ पर सिविल प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत कहाँ वाद ला सकता है? तो वह अ पर लखनऊ में जहाँ उसे पीटा जाता है या देहरादून में जहाँ वह निवास करता है, इन दोनों जगहों पे वाद ला सकता है और इसके बारे में प्रावधान धारा उन्नीस के अंतर्गत cpc में दिया गया है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता की धाराएं किसके द्वारा संशोधित की जा सकती हैं? तो cpc की जो धाराएं हैं उनमें संशोधन संसद के द्वारा किया जा सकता है, क्योंकि जो धाराएं हैं यह समवर्ती सूची के अंतर्गत आती हैं, जबकि cpc के जो नियम हैं उसमें उच्च न्यायालय के द्वारा भी संशोधन किया जा सकता है। नेक्स्ट, न्यायालय की अंतर्निहित शक्तियों का प्रयोग सिविल प्रक्रिया संहिता के अधीन किया जा सकता है। तो ऐसी शक्तियों का प्रयोग किस प्रयोजनों के लिए किया जा सकता है? तो पहला है न्याय के उद्देश्यों के लिए या न्यायालय की प्रक्रिया के दुरुपयोग के निवारण के लिए, तो यह सही है। और अंतर्निहित शक्तियों के बारे में प्रावधान cpc की धारा एक सौ इक्यावन के अंतर्गत दिया गया है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत सरकार के विरुद्ध वाद प्रस्तुत करने के पूर्व सूचना देने का प्रावधान किस धारा में दिया गया है? तो यह धारा 80 के अंतर्गत दिया गया है।
नेक्स्ट, cpc के अंतर्गत मामलों में न्यायालय कमीशन जारी नहीं कर सकता है। तो किस प्रयोजन के लिए न्यायालय कमीशन जारी नहीं कर सकता? तो व्यक्ति की परीक्षा के लिए कर सकता है, दस्तावेजों के परीक्षण के लिए भी कमीशन जारी किया जाता है, विभाजन के लिए भी कमीशन जारी किया जाता है, लेकिन डिक्री के निष्पादन के लिए कमीशन जारी नहीं करता है, बल्कि नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सी संपत्ति डिक्री के निष्पादन में कुर्क और विक्रय की जा सकती है? तो पहनने के आवश्यक वस्त्रों को कुर्क नहीं किया जा सकता है, शिल्पी के औजार को नहीं किया जा सकता है, लेखा बहियों को कुर्क नहीं किया जा सकता है, वचन पत्र को कुर्क और विक्रय किया जा सकता है। क्या विदेशी न्यायालय में किसी सिविल वाद का लंबित होना उसी वाद पर आधारित किसी वाद का विचारण करने से भारत में न्यायालयों को रोक सकता है? तो जब कोई वाद विदेशी न्यायालय में लंबित है तो उसका विचारण भारत में करने से नहीं रोका जा सकता है, और इसके बारे में प्रावधान धारा 10 के स्पष्टीकरण के अंतर्गत दिया गया है। इसके अनुसार जब विदेशी न्यायालय में कोई वाद लंबित है तो वहाँ पे विचाराधीन वाद का सिद्धांत लागू नहीं होगा। नेक्स्ट, अंतःकालीन लाभ को सिविल प्रक्रिया संहिता के किस धारा के अंतर्गत परिभाषित किया गया है? अंतःकालीन लाभ की परिभाषा धारा 2 के उपधारा 12 के अंतर्गत दी गई है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता की निम्नलिखित किस धारा में खुले न्यायालय में विचारण का प्रावधान किया गया है? तो खुले न्यायालय में विचारण के बारे में प्रावधान cpc के धारा एक सौ तिरपन बी के अंतर्गत किया गया है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता की किस धारा के अधीन न्यायालय किसी विवाद में पक्षकारों को मध्यस्थता के लिए विनिर्दिष्ट कर सकता है? तो न्यायालय धारा नवासी के तहत पक्षकारों को न्यायालय के बाहर मामले के निपटारे के लिए विनिर्दिष्ट कर सकता है, और जब ऐसे उनको विनिर्दिष्ट किया जाता है तो उनका जो निपटारा होता है मध्यस्थता के द्वारा, माध्यस्थम के द्वारा, लोक अदालत के द्वारा, इन माध्यमों से उसका निपटारा किया जा सकता है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के निम्नलिखित किस संशोधन के द्वारा संक्षिप्त विचारण को व्यापक बनाया गया था? तो संक्षिप्त विचारण को cpc संशोधन अधिनियम 1976 के द्वारा व्यापक बनाया गया है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के किस धारा के अंतर्गत एक राजदूत पर वाद लाया जा सकता है? तो एक राजदूत जो कि भारत में विदेशी है उसके ऊपर वाद धारा 86 के तहत लाया जाता है। Next, Morgan Stanley mutual fund बनाम कार्तिक दास का वाद किससे संबंधित है? तो यह अंतरिम व्यादेश से संबंधित है। नेक्स्ट, एक न्यायालय वाद पत्र को कब नामंजूर कर सकता है? तो वाद पत्र के नामंजूर किए जाने के बारे में प्रावधान cpc के आदेश 7 और नियम 11 के अंतर्गत दिया गया है। तो इसके अनुसार जहां वादी जो है वह आदेश 7 नियम 11 का अनुपालन नहीं करता है जहां उसका वाद जो है विधि द्वारा बाधित है, जहां वाद पत्र दो प्रतियों में नहीं है, तो इस प्रकार से इन सभी परिस्थितियों में वाद पत्र को नामंजूर किया जा सकता है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? तो पहला है राजस्व न्यायालय, इसके बारे में प्रावधान धारा पाँच में दिया गया है। प्रांतीय लघुवाद न्यायालय, इसके बारे में प्रावधान धारा सात के अंतर्गत दिया गया है। न्यायालय की धन संबंधी अधिकारिता, तो इसके बारे में प्रावधान धारा नौ में नहीं है, बल्कि धारा छः के अंतर्गत दिया गया है। और धारा नौ के अंतर्गत सिविल वादों के विचारण के बारे में प्रावधान किया गया है। और प्रेसिडेंसी लघुवाद न्यायालय के बारे में प्रावधान धारा आठ के अंतर्गत है। तो पूछा है कौन सुमेलित नहीं है, तो यह तीसरा विकल्प सुमेलित नहीं है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के आदेश उनतालीस नियम छः से दस का संबंध किससे है? तो इसका संबंध अंतर्वर्ती आदेश से है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता की धारा तेरह के अधीन निम्न में से कौन सा निर्णय निश्चायक नहीं होगा? तो पहला, ऐसा निर्णय जो गुणागुण के बिना दिया गया है यह निश्चायक नहीं होगा। भारतीय विधि के भंग पर आधारित निर्णय यह भी निश्चायक नहीं होगा। अंतर्राष्ट्रीय विधि के भंग पर या उसके विरुद्ध दिया गया निर्णय तो यह भी निश्चायक नहीं होगा। तो इस प्रकार से उपयुक्त सभी जो है ये निश्चायक प्रकृति के नहीं होंगे। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता में अंतराभिवाची वाद से संबंधित नियम किस आदेश में दिया गया है? तो इसके बारे में जो प्रावधान है आदेश 35 में और धारा 88 के अंतर्गत दिया गया है। अंतराभिवाची वाद से तात्पर्य ऐसे वाद से है जिसमें जो वादकर्ता व्यक्ति है अर्थात जो वादी है वह स्वयं किसी संपत्ति पर कोई हित नहीं रखता है। जैसे एक्स कोई संपत्ति है और यह जेड के कब्जे में है और ए और बी ये दोनों इस संपत्ति के बारे में यह दावा करते हैं कि यह संपत्ति हमारी है और इसके लिए इन दोनों के मध्य विवाद है। तो ऐसी स्थिति में ऐसे विवाद का निर्धारण करने के लिए और एक्स किसकी संपत्ति है इसका निर्धारण करने के लिए जेड जो है न्यायालय में एक वाद दायर करेगा, केवल इसलिए कि जो न्यायालय है वह यह निर्धारित करे कि यह संपत्ति ए को दी जाए या बी को दी जाए। और इस संपत्ति में ये जो जेड है यह स्वयं कोई हित नहीं रखता है, बल्कि केवल इतना ही हित रखता है कि इस संपत्ति के रख रखाव में जो उसका व्यय है वह उसको मिल जाए। तो इसी पूरी प्रक्रिया को, इसी पूरे केस को अंतराभिवाची वाद के नाम से जाना जाता है।
नेक्स्ट, सर लॉरेंस जेनकिंस ने निम्नलिखित में से किस वाद में यह कहा था कि प्रांग न्याय का नियम यद्यपि पूर्व निर्णय पर आधारित है, यह उस प्रज्ञान पर भी आदेशित है जो सर्वकालिक है? तो यह निर्णय शिवपर्सन बनाम राम रामानंद सिंह के केस में दिया गया था। नेक्स्ट, अभिवचन के अंतर्गत क्या शामिल है? तो अभिवचन के बारे में जो प्रावधान है आदेश छः के अंतर्गत दिया गया है और अभिवचन के अंतर्गत वाद पत्र और लिखित कथन आते हैं, जिसमें वादपत्र के बारे में प्रावधान आदेश सात में और लिखित कथन के बारे में प्रावधान आदेश आठ में दिया गया है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत एक पक्षीय डिक्री को रद्द करने के लिए प्रतिवादी किस प्रावधान के तहत आवेदन कर सकता है? तो ऐसा आवेदन आदेश नौ नियम तेरह के तहत प्रतिवादी के द्वारा किया जा सकता है। नेक्स्ट, रेस जुडिकेटा या पूर्व न्याय क्या करने से रोकता है? तो जो पूर्व न्याय का सिद्धांत है जिसे cpc की धारा ग्यारह के अंतर्गत दिया गया है, यह वाद के विचारण को रोकता है, न कि वाद के संस्थित किए जाने से। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से सिविल प्रक्रिया संहिता की किस धारा में न्यायाधीश को परिभाषित किया गया है? न्यायाधीश को धारा दो के उपधारा आठ के अंतर्गत परिभाषित किया गया है। इसके अनुसार न्यायाधीश से सिविल न्यायालय का पीठासीन अधिकारी अभिप्रेत है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत निम्नलिखित में से क्या अपीली न्यायालय का कर्तव्य है? तो अपीली न्यायालय का कर्तव्य है साक्ष्यों का मूल्यांकन करना, वाद को पूर्णतः निस्तारित करना, साक्ष्यों की पुनः समीक्षा करना। तो इस प्रकार से यह सभी जो है यह अपील न्यायालय का कर्तव्य होता है। नेक्स्ट, सिविल प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत न्यायालय किस कार्य के लिए कमीशन जारी कर सकता है? तो न्यायालय किसी व्यक्ति की परीक्षा के लिए, स्थानीय अन्वेषण के लिए, बंटवारा के लिए, अर्थात इन सभी के लिए कमीशन जारी कर सकता है। तो दोस्तों, इस प्रकार से हमने अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को हल किया जो कि PCSJ की परीक्षा के लिए बेहद महत्वपूर्ण है और आप इनको अधिक से अधिक बार इनका रिवीजन कीजिए और आने वाली परीक्षा के लिए ये बहुत मार्गदर्शक और सहायक साबित होंगी। आप हमारे चैनल पर और भी वीडियो पा सकते हैं, सारे विषयों के लगभग हम उसमें कवर करेंगे और कर भी रहे हैं। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारे सभी वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें और।